हेलो कमांडोज, स्वागत है आपका clear concepts crash course Biomentors classes online में। और आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एक बहुत ही ब्रीफिंग के साथ लाइन टू लाइन अराउंड 55 पॉइंट्स में NCERT बेस्ड जो है NEET 2022 के लिए chapter reproductive health. Clear commandos? तो सबसे पहले तो मैं इस चैप्टर को शुरू करने से पहले आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं कि अगर आप 2021 का पेपर देखेंगे तो सेक्शन ए और बी जूलॉजी में जो है अराउंड एवरेज 3 क्वेश्चंस इस चैप्टर से आए हैं और, और ये एक बहुत ही प्रॉमिसिंग चैप्टर है और स्कोरिंग भी है, स्कोरिंग भी है। बस आपको कुछ बेसिक वैल्यू बेस्ड बातों को ध्यान रखना है और कुछ कंसेप्चुअल स्टेटमेंट्स जो NCERT टेक्निक वाइज इस चैप्टर में बताना चाहता है वो आपको क्लियर कंसेप्ट रखना है। एज you can see, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हमने Crash Course में क्लियर कंसेप्ट रखा है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए कमांडोज मैं आपके सामने बात करने जा रहा हूं chapter reproductive health. Here we begin. Okay, so let's go. Now, the very first question, introductory question from the chapter NCERT brace. आप सभी लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, reproductive health बॉडी के जनरल हेल्थ की तरह ही माना जाता है कि healthy reproductive organs with normal function. हाँ, ये बात सही है, लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू भी होता है। रिप्रोडक्शन और उसको एग्जिबिट करने का जो फिनोमिना है उसमें यह पाया गया है कि हर ऑर्गेनिज्म अपने लाइफ के कुछ खास पीरियड फेस में ही इसको एग्जिबिट करते हैं। अब बात करें ह्यूमन बींग्स का, ह्यूमन स्पीसीज एक highly civilised society, social population की तरह रहने की उसकी प्रवृत्ति है, टेंडेंसी है। यस कमांडोज, तो उसके चलते हुए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डिफाइन किया है reproductive health को किन पहलुओं को ध्यान में रखते हुए इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसको ध्यान में रखते हुए commandos, reproductive health is total wellbeing, जिसमें केवल शरीर से जुड़े हुए रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का फिजिकल एस्पेक्ट ही नहीं, right, it is not only physical, physical mental aspects तो पूरे शरीर से जुड़ा हुआ है, बट जब हम reproductive health की बात करते हैं तब physical, emotional, social and behavioural aspects भी जुड़ जाता है रिप्रोडक्शन से रिलेटेड। इन्हीं बातों के साथ ये चैप्टर शुरू हुआ था। और ध्यान रखिएगा कमांडोज, कुछ वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन NCERT के फर्स्ट टू पेजेस से आ सकते हैं, क्योंकि रिप्रोडक्शन ह्यूमन सोसाइटी में एनिमल किंगडम या लिविंग वर्ल्ड के नेचर के अकॉर्डिंगली तो अपना रोल प्ले कर रहा है, लेकिन इसको एग्जिबिट करना, इसको एग्जिबिट करने की का जो एस्पेक्ट है, जो पहलू है, वो इंसानी सोच समझ का भी एक नतीजा है।
अब ये मैं कहना ये चाह रहा हूं कमांडोज, इसलिए डेफिनेशन में emotional, social and behavioural aspect को जगह दी गई है डेफिनेशन में। तो ये तो WHO की वेल डिफाइंड डेफिनेशन है। क्यों? क्योंकि इंडिया, अगला क्वेश्चन, आजादी के बाद 70-75 साल पहले आजादी के बाद जो है पूरी दुनिया में India was one of the first country, ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है, जिसने एक कदम उठाया, हैज टेकन स्ट्रिक्ट मेजर। उस समय जो भी गवर्निंग बॉडी थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो भी गवर्निंग बॉडी, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी था, उन्होंने जो है फ्यूचर प्लान, ठीक है ना, प्लानिंग कमीशन ने यह तय किया कि कैसे इंडिया जो है आगे आने वाले हर 10 वर्षों में, 20 वर्षों में क्या उसका स्टेटस होगा, पॉपुलेशन साइज क्या होगा, उससे जुड़े हुए लिविंग हुड और लिविंग स्टैंडर्ड को तय करना, ये सारे इश्यूज थे। तो जिसके चलते हुए India was the first country to initiate action plans and programmes at national level. राष्ट्रीय स्तर पर कुछ कदम उठाए गए जिससे कि आने वाले समय में जो आजादी के बाद के जनरेशंस हैं वो अपने देश में सुख सुविधाओं के साथ, एम्यूनिटीज, सुख सुविधाओं के साथ, एम्यूनिटीज के साथ जो है एक बेटर लिविंग स्टैंडर्ड एक्सपीरियंस कर सके। तो पॉपुलेशन साइज एक बहुत बड़ा इशू, मुद्दा रहा होगा और वो हमेशा ही रहता है। तो उसके लिए क्या कदम उठाए गए, ये क्वेश्चन बनेगा NCERT बेस्ड, जिसमें टोटल Reproductivehealth एक बहुत बड़ा इशू था। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन साइज का संबंध बर्थ रेट से, बर्थ रेट का संबंध फर्टिलिटी से है। यस कमांडोज, तो किस तरह के स्ट्रेटजीज, किन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट, ओवरकम करते हुए, ठीक है, ये अगला क्वेश्चन का पैटर्न है कमांडोज। ध्यान से स्क्रीन पे देखिए कि क्या वो इश्यूज थे जो Reproductivehealth प्रॉब्लम्स की तरह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आजादी के बाद शुरुआती सर्वे करने पर समाज में, कहते हैं ना, सोसाइटी में व्याप्त कुछ ऐसे इश्यूज, मुद्दे, एस्पेक्ट्स जिनका संबंध राजनीतिक, पॉलिटिकल, रिलीजियस, कस्टम, ट्रेडिशन रहा, ये सारे फैक्टर्स हैं और उसी के अकॉर्डिंगली क्वेश्चन बनेगा। Over population, early marriage, health of mother, respective female जो अपने मैरिज लाइफ में एंटर करने के बाद कभी भी मदरहुड को अपना सकते हैं, तो मदरहुड को अपनाने से पहले, मदरहुड के दौरान एंड आफ्टर दी नेटालिटी, बच्चे के बर्थ के बाद बच्चे और मदर का केयर रखने रिलेटेड बातें, Deformities, pregnancies related complexities एक फीमेल के लाइफ में उनके हेल्थ इश्यूज जिसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल और उससे जुड़ी हुई जो व्यवधियां, यानी कुछ ऐसे false myth and misconception, social taboo की तरह, इनको भी दरकिनार करना, इनको भी कहीं ना कहीं प्रॉपर काउंसलिंग की जरूरत थी। These were the problems. तो इस तरह से क्वेश्चन बनेगा। और हेल्थ सेक्टर ने सबसे बड़ा प्रॉब्लम देखा कि एमएमआर और आईएमआर, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट और infant mortality rate. Maternal mortality rate बच्चे के जन्म डिलीवरी के दौरान जो कॉम्प्लेक्सिटीज को ढंग से डील ना कर पाना, क्योंकि मिडवाइफ्स दाइमा के थ्रू है ना, अनप्रोफेशनल लोगों से जो है बच्चे को बर्थ करवाने की प्रोसेस, डिलीवरी करवाना, जिससे कि बर्थ के दौरान मदर की जान खतरे में आना, ये, ये परसेंटेज ज्यादा था आजादी के बाद शुरुआती दिनों में। और बच्चा और जच्चा यानी mother as well as the newborn दोनों के जान पे बात बनती थी, तो शुरुआत में एमएमआर और आईएमआर ज्यादा था। These were the problems. बात सिर्फ ओवर पॉपुलेशन को डील करना नहीं है, पॉपुलेशन जो एग्जिस्ट करता है उस साइज के साथ उसमें जितने लोग ज्यादा से ज्यादा रिप्रोडक्टिवली हेल्दी हो और एक लिविंग स्टैंडर्ड एक्सपीरियंस करे, सुख सुविधाओं को अपने पूरे लाइफ, ये भी एक अच्छे राष्ट्र के निर्माण का पहचान है, आइडेंटिटी है। That is the concern. यही वो मुद्दा है जो भारत सरकार चाहेगा। तो ये सारी बातें reproductive health problems, NCERT first page इस चैप्टर में आप देखिएगा, प्रॉब्लम्स एंड स्ट्रेटजीज। पहले प्रॉब्लम्स देखते हैं, फिर भारत सरकार ने कैसे कदम उठाए, इन चीजों को लोगों में जागरूकता जगाते हुए इन चीजों को मिनिमाइज करना और सोसाइटी को, ठीक है, कहां से उठाकर एक स्वस्थ जीवन की ओर ले जाना जिसमें रिप्रोडक्टिव एस्पेक्ट्स का ध्यान रखा जाए। ओके कमांडोज, तो फिलहाल सेक्सुअल ये तो अपनी जगह है। फिर कुछ ऐसा भी एज ग्रुप था जो एक खास तरह से, जिसे वनरेबल एज ग्रुप कहते हैं, जिसमें एसटीडीज, एसटीआईज बहुत कॉमन था और ये एक बहुत बड़ा चर्चा का इश्यू था जो कि, जो कि ना किया जाना, हिडन कम्युनिटी डिजीज व्याप्त था, लेकिन लोग इस पे चर्चा करने में हिचकते थे, मेंटल हिच महसूस करना। ओके कमांडोज, तो अंग्रेजी की एक कहावत है, sex organ related issues are neither of shame और प्राइड। ना उनके बारे में चर्चा करना किसी शर्म का सूचक है, ना उस पर चर्चा करना किसी गर्व का एहसास है।
Okay commandos, yes. तो इसमें यह भी एक इश्यू था, क्यों? क्योंकि इसका आगे चल के मैरिज लाइफ और दूसरे जो है फर्टिलिटी फैक्टर्स पर एक बहुत गहरा और मैल इफेक्ट पड़ता है, जिससे कहीं ना कहीं पॉपुलेशन साइज डिक्लाइन हो सकता है, जो किसी भी नेशन के डेवलपमेंट के लिए अच्छी बात नहीं है, ना ही ओवर पॉपुलेशन ना ही under population. So this is how the problems. Chapter के शुरू के पैराग्राफ में इस तरह से सारी बातें बताई गई हैं और मैं एम्फेसिस, मैं जोर दूंगा उस पैराग्राफ पे जिसको हम तीन हिस्सों में पढ़ेंगे, pre reproductive age group, reproductive age group and post reproductive age group, क्योंकि ये सारे प्रॉब्लम्स अलग-अलग एज ग्रुप में रहे हैं जो समाज में, सोसाइटी में है और सोसाइटी से ही नेशन बनता है। क्लियर कमांडोज? तो and and finally everything is related to career. एक पूरे जीवन में उम्र का एक ऐसा दौर जिसमें इकोनॉमिक स्टैंड अप होना, आर्थिक रूप से आप संबल है कि नहीं, और वो तय कैसे होगा जब शरीर हर तरह से स्वस्थ है, सामाजिक लाइफ अच्छी चल रही है, मैरिज लाइफ अच्छी चल रही है, क्योंकि मैरिज लाइफ का और इकोनॉमिक स्टैंडर्ड का आपस में रिलेशन है, जिससे कि मैरिज डिस्प्यूट्स ना हो और दूसरे तरह के हेल्थ इश्यूज के चलते हुए भी, है ना, divorce cases, sex related problems और एब्यूजेस समाज में ना बढ़े। क्लियर कमांडोज? तो इस तरह से ये सारी बता, बात बताई गई है। अब आप आगे देखिए क्या कदम उठाए गए, what are the strategies to overcome these social problems. इसलिए और जिस दिन society, yes commandos, this is the point, question इसी तरह से NCERT बेस्ड पूछा जाएगा कि हम एक रिप्रोडक्टिवली हेल्दी सोसाइटी को कैसे जो है एक्सपेक्ट करते हैं, उम्मीद करते हैं, what are the sign of a healthy reproductive society. जिस दिन ये स्ट्रेटजीज अपनाकर, अब जो मैं बताने जा रहा हूं, और क्राइम फ्री स्टेट हर तरह से, है ना, इक्वलिटी ऑफ सेक्स का दर्जा मिले सोसाइटी में, ऑपोजिट जेंडर एक दूसरे की बराबर रिस्पेक्ट करे, अहमियत दे, और किसी भी तरह के sexual abusement cases, eve teasing cases जिस दिन पूरा रिपोर्ट होना बंद हो जाएगा और दूसरे हेल्थ इश्यूज जो कि रिप्रोडक्शन से रिलेटेड, यानी cases of HIV infection, STDs, sex abuse, जिस दिन ये सब जो है निल हो जाएगा सोसाइटी में, हम मानेंगे कि such a society is showing a clear indication and sign of reproductively healthy.
तो इस तरह से ये चैप्टर स्टार्ट हुआ है और इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किस प्रकार से कदम उठाए और लोगों तक इसकी जानकारी, अवेयरनेस कैसे पहुंचाया, that's the next level of question. ठीक है कमांडोज, तो जिस तरह से मैंने अपनी बात रखी है, चलिए देखते हैं NCERT पॉइंट टू पॉइंट कैसे कहते हैं। तो भारत सरकार द्वारा government of India soon after independence क्या किया, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम सबसे पहले इनिशिएट किया द ईयर 1951। हाँ, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, लेकिन it has a poor result. कारण ये था कि जिस तरीके से लोगों तक ये पहुंचाया गया, इट वॉज अ इंटरवेंशन, एक तरह से ये दखल अंदाजी मानी गई, ठीक है, क्योंकि लोग शुरू में जो है एजुकेटेड अनएजुकेटेड वाली बात नहीं है, लोगों का सामाजिक दबदबा, कस्टम ट्रेडिशन रिलीजन का सोशल टैबू इतना था कि उन्हें ऐसा लग रहा था कि भारत सरकार उनके व्यक्तिगत विषय में जो है एक तरह से हस्तक्षेप कर रहे हैं, इंटरवेंशन। किसी भी कपल का अपने जीवन में कितने बच्चे होंगे ये उनकी अपनी प्राइवेट डिसीजन होना चाहिए, ना कि वो किसी सरकारी निर्देश के अनुसार चलेंगे। और उन सारे तकनीकों को अपनाकर कहीं वो शरीर को कुछ हैजार्ड या अपने भविष्य को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहे। ऐसे क्यूरोसिटी और मानसिक अवधारणा जो चल रहा था उसके चलते हुए जो है जो ग्रोथ रेट था इंडिया का, ठीक है, वो 2.1% था इन द ईयर 1970-75 के आसपास, यानी लोगों में वो ज्यादा प्रचलित नहीं था। Birth control method, family planning को शुरू में उतना बेहतर अपनाया नहीं गया। तब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सर्वे किया और अपने सर्वे कर कर, है ना, उन्होंने जो है पता लगाया कि कहां लोगों में किस चीज का जो है दुष्प्रचार हो रहा है, कहां लोगों में भ्रांतियां, मिथ और मिसकंसेप्शन है, उनको कैसे हटाया जाए और उनको जो है स्ट्रीमलाइन से जोड़ा जाए और समझाया जाए कि क्या सही रहेगा उनके जीवन यापन के लिए, how can they make their life better with their small family programme, जिसे फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम 1951 से इंट्रोड्यूस किया। इट वाज रिफॉर्म्ड और फिर उसको नाम दिया गया reproductive and child health care RCH programme, जिसके अंतर्गत ना केवल बर्थ कंट्रोल करना है ना, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स को अपनाकर स्मॉल फैमिली को प्रमोट करना ही उद्देश्य नहीं था, बल्कि समाज में कुछ और भी हेल्थ हैजार्ड्स जिसे हम कहते हैं और जुड़ी हुई जो मिसकंसेप्शंस, टैबूज, सोशल टैबूज है, उनको भी धीरे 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 हटाना, सब कुछ स्ट्रेटेजी में आ गया। इसके लिए भारत सरकार ने सबसे पहले तो जो है अवेयरनेस, लोगों को जागरूकता अभियान से जोड़ा, अलग-अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया का इस्तेमाल करते हुए क्रिएट, इसमें गवर्नमेंट बॉडी भी थी और नॉन गवर्नमेंट बॉडी ऑर्गेनाइजेशंस भी स्टैब्लिश हुए, क्योंकि एचआईवी इंफेक्शन बहुत ज्यादा, अ, जो है प्रसर कर रहा था उस समय, उस दौरान जो है फैल रहा था एटीज के आसपास। तो कहने का मतलब यह है कि अबाउट रिप्रोडक्शन मेजर रोल। अब इसमें क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि समाज के लिए ही तो किया जा रहा है और समाज लोगों से बनता है, तो कोई ना कोई पेरेंट्स हैं, रिलेटिव्स हैं, टीचर्स, फ्रेंड्स, जो जानकार लोग हैं, जो है बुद्धिजीवी हैं, जो कि अपने आसपास इन चीजों को समझे और लोग से लोग ये बातें धीरे-धीरे स्प्रेड हो। यही बात यहां पर बताने की कोशिश की गई है। Okay commandos, next sex education, school, adolescence group, एक खास उम्र, राइट टू राइट इंफॉर्मेशन, बढ़ते उम्र के साथ उम्र के उम्र के 11वें साल से लेके 19वें साल का ये जो उम्र है, जिसे adolescence period, vulnerable age group, दिल और दिमाग दो अलग-अलग दिशाओं में चलता है, कहीं ना कहीं मिसगाइडेड होने के टेंडेंसीज बनती हैं, गलत जानकारियां ज्यादा जो है, अ, लोड हो जाता है ब्रेन में, डिस्ट्रैक्शन जिसे हम कहते हैं, ऐसा ना हो, इसके लिए जो है किसी माध्यम से, तरीके से, अलग-अलग तरीके से जो इस एज ग्रुप को सही जानकारी सेक्स रिलेटेड जो इश्यूज और उनकी फंक्शनिंग पर समझाना। ठीक है, next, knowledge of growth of reproductive organs, adolescence, safe hygienic sexual practices, STD, क्योंकि सबसे ज्यादा उम्र 15 से 24 साल, ये वो उम्र है जो सबसे ज्यादा भटकने का, डिस्ट्रैक्ट होने की उम्र मानी गई है। अपने आसपास की चीजों से इन्फ्लुएंस होना, है ना, इन्फैचुएशन होना, इन्फ्लुएंस होना, प्रभावित होना और गलत दिशा, गलत चीजों को चयन करने की प्रवृत्ति बनना, ऐसा ना हो, इसकी कोशिश की जाना। ठीक है, okay. Birth control devices, care of mother and child. अब आप देखिए कमांडोज NCERT का एक पैराग्राफ जिसमें मैंने कहा प्री रिप्रोडक्टिव, ये हो गया प्री रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप, लेकिन उम्र का एक ऐसा भी दौर आता है जब सोशली हर व्यक्ति जो है मैरिजेबल एज ग्रुप में एंटर करता है और उस समय सही डॉक्टरी देखरेख में अंडर प्रॉपर मेडिकल गाइडेंस एक न्यूली वेडेड कपल, कहते हैं ना नव दंपति को जो है अपने मैरिज लाइफ को प्लान करने के लिए सबसे पहले कि वो तैयार है मानसिक, शारीरिक और आर्थिक रूप से, mentally, physically and economically to bear an issue. मतलब वो एक बच्चा प्लान करे तो क्या वो पालन पोषण करने के लिए तैयार है, और नहीं है तो कुछ गैप, कुछ समय देकर अपने वैवाहिक जीवन को कुछ समय देकर फिर बच्चे को प्लान करे। लेकिन अब वो बच्चा उस कुछ समय तक ना हो, इसके लिए उन्हें सही कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड की जानकारी, और जिस दिन वो ऐसा प्लान कर लें तो उससे पहले उनको कैसे ध्यान रखना है पूरे प्रेगनेंसी के दौरान और बच्चे के जन्म के पश्चात इम्यूनाइजेशन, ध्यान से देखिएगा ये सब किसके लिए, जो कि मैरिजेबल एज ग्रुप में। तो क्वेश्चन भी ऐसे ही बनेगा कमांडोज, मेरी बात आ रही है समझ में कि ये जो बात लिखी है ये मैरिजेबल एज ग्रुप के लिए, ऊपर जो बात लिखी है वो pre marriageable pre reproductive age group के लिए, ठीक है। और फिर, फिर एक ऑल ओवर बात करें जिसमें मैरिजेबल, प्री रिप्रोडक्टिव और पोस्ट रिप्रोडक्टिव सब आ जाते हैं। सबको पता होना चाहिए कि prevention of sex abuse, sex related crime, sexual assault, eve cases, equality of gender कहते हैं, ऑपोजिट जेंडर एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, अभद्र व्यवहार ना करें, गलत बातों का प्रसार ना करें, ऐसी बातों का ध्यान रखना, तब जाकर तो this is the aim. Question ऐसे ही बनेगा, हम सोसाइटी को रिप्रोडक्टिवली हेल्दी कब कहेंगे, जब इस तरह के crime related, sex related crimes और एब्यूजेस के केसेस कम हो, एसटीडी के केसेस निल हो जाएं, तब हम मानेंगे कि भारत सरकार द्वारा RCH programme, reproductive and child health care related everything जो है सही मायने में सोसाइटी को रिप्रोडक्टिवली हेल्दी साबित करने में सफल हो गए। ओके कमांडोज, मेरी बात आ रही सबको समझ में, एवरीवन? तो ये थे वो क्वेश्चन पैटर्न्स फर्स्ट टेन पॉइंट्स में। फिर बात आती है इंफ्रास्ट्रक्चर कि चलिए ये सब हो गया, हम समझ गए हैं कि ये ये कदम उठाने, लेकिन अगला question, what is the infrastructure? ये इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की गई है कि प्रोफेशनल एक्सपर्टाइज लोग, हेल्थ सेक्टर एक इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल कराए जहां पर प्राइमरी हेल्थ सेंटर, आंगनबाड़ी होता है। जननी सुरक्षा योजना कहते हैं कि अगर दूर दराज कहीं ऐसी जगह है तो सही समय पे बच्चे के जन्म से पहले इस तरह से उनको जो है नजदीकी किसी हॉस्पिटल जहां पर एक्सपर्टाइज लोग हो, डिलीवरी करवाने के ट्रेंड नर्सेज हो, जिससे कि होने वाले बच्चे और मदर दोनों ही एक प्रॉपर हेल्दी कंडीशन में पार्चुरेशन को अंजाम दे सके। तो इस बात को समझाते हुए यहां पर मेडिकल असिस्टेंस, ठीक है, impotency, infertility, menstrual related problems जो फीमेल्स को अलग-अलग समय पे रेगुलर इरेगुलरिटी के साथ आता है, क्योंकि मेंसेस का रुक जाना, रुक जाना समाज में एक गलत इंडिकेशन भी माना जाता है, आप इसको जो है दरकिनार नहीं कर सकते। कितने लोग जानते हैं कि बिना, बिना प्रेगनेंसी के भी मेंस्ट्रुएशन रुक सकता है, जानते भी हैं तो भी शायद वो उनका मन ना माने, क्योंकि फीमेल, रिस्पेक्टिव फीमेल एक्स, वो जिस एज ग्रुप में है, लोगों का एक गलत दृष्टिकोण है कि क्या पता कुछ जो है एक्सटर्नल मैरिटल अफेयर और अनैतिक संबंध, अनवांटेड जो है फिजिकल रिलेशनशिप किसी के साथ हो जिसके कारण शायद गर्भ स्थापित यानी प्रेगनेंसी एस्टेब्लिश हो गया हो, तो उसके चलते हुए ऐसे किसी फीमेल को जिस तकलीफों का सामना करना पड़ा, हो सकता है ऐसा कुछ ना हो फिर भी मेंस्ट्रुएशन रुक गया है, क्योंकि, क्योंकि ऐसा मानते हैं और जानते हैं मेडिकली कि lack of menses may be indicative of pregnancy और मे नॉट, क्योंकि मेंसेस का रुक जाना बिना प्रेगनेंसी के भी संभव है। तो ऐसी बातों को कहां और कैसे समझाया जाए? This is the medical assistance related problems, implementation of better techniques and new strategies. तो बर्थ कंट्रोल मेथड्स बहुत थे, लेकिन एक बहुत ही माइलस्टोन, यस कमांडोस, क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाएगा। अगला पॉइंट ध्यान से देखिए, research in reproductive health area लगातार होते रहना चाहिए क्योंकि उसके बहुत सारे अपने अपने इश्यूज हैं। अब उसमें एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जिसने अपने ही एक governing body research institute CDRI, central drug research institute Lucknow, central drug research, research institute Lucknow, ठीक है, इंडिया, वहां पर जो है एक non steroidal contraceptive pill develop किया था with a brand name Saheli, ठीक है, डेवलप्ड बाय द साइंटिस्ट। सेंटोक्रोमनन उसके अंदर मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, और वो एक बहुत ही highly effective birth control pill के रूप में जाना जाता है। तो ये GK based question, fact basis question पूछा जा सकता है। बाकी ये प्रोडक्ट क्या है, कैसे काम करता है, मैं बात करूंगा कमांडोज। आगे बढ़ते हैं, medical facilities, better awareness, sex related matters, deliveries proper हो, एमएमआर और IMR, IMR infant mortality rate क्यों बढ़ा है, एक बहुत बड़ा इश्यू है कि बच्चे के जन्म के बाद मदर को कैसा डाइट, जिससे कि बच्चे के पालन पोषण में जो ब्रेस्ट फीडिंग और दूसरे सप्लीमेंटल फूड उम्र के पांचवें साल तक होना चाहिए, और अगर वो पर्याप्त पोषण यानी न्यूट्रिशन ना मिले, इसी को ही कहते हैं मैल न्यूट्रिशन, और ये एक बहुत बड़ा हेल्थ इश्यू है मेडिकल सेक्टर में। तो किसी भी देश का एक बहुत बड़ा प्री रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप, ऐसे बहुत से बच्चे जाने अनजाने इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट का शिकार हो जाते हैं जन्म के दौरान, जन्म के बाद, due to malnutrition and other issues prevailing in the society.
ओके कमांडोज, तो ये सब जो है कम होना चाहिए। जिस दिन ये सब कुछ कम हो जाएगा, small families, better detection and cure of STDs, समय रहते हुए एसटीडीज के बारे में पता चल जाए और बेझिझक proper infrastructure primary health centre पे जाके एक जागरूक व्यक्ति जो जानता है और तुरंत कदम उठाते हुए अगर डॉक्टरी देखरेख में, अ, इलाज करवाएंगे तो पॉसिबली वो किसी बहुत बड़े जो है लॉस से बच सकते हैं। तो these are those strategies to make healthy society, reproductively healthy society. Okay commandos, तो क्वेश्चंस इस तरह से वैल्यू बेस्ड जो है आपके सामने ऑप्शंस बना के आएंगे। NCERT की ये लाइंस आपको इस तरह से याद होनी चाहिए। ओके कमांडोज, चलिए फिर आप देखिए कि एक ऐसा टेक्निक जो इस बात का प्रमाण है कि कैसे, कैसे सोसाइटी में कोई भी अच्छी चीज एक गलत रूप धारण कर लेता है और उसका मिसयूज सामने आता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसके लिए भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कदम उठाया था by, by keeping a ban. Sex determination, medically जो है सेक्स डिटर्मिनेशन करना ये अपने आप में एक बड़ा अपराध है, और जिस तकनीक से इसको करने की कोशिश की गई थी और बड़े पैमाने पे इसका इस्तेमाल होने लगा था to promote and conduct, to promote and conduct female feticides, यही समाज का एक ब्लैक साइड है, काला हिस्सा है। कहते हैं ना, हर सिक्के का एक, हर कहानी का एक पहलू होता है। The dark side of the story, that is कि एमनियोसेंटेसिस मूल रूप से mainly the technique was being conducted. Yes commandos, point to be noted, amniocentesis test based on chromosomal pattern, एक ऐसा जीनोटिपिक टेस्ट, कैरियोटाइपिक, कैरियोटाइप तैयार करके जो है बैंड पैटर्न्स और कैरियोटाइपिंग करके जो है बच्चे के जन्म से पहले फर्स्ट 12 वीक से पहले ही जो है उसके बारे में पता लगा लेना कि क्या होने वाले बच्चे में, is the developing fetus is going to bring up with some genetic anomaly, यानी किसी अनुवांशिक विकृति के साथ तो बच्चा जन्म नहीं लेने वाला, या आगे चल के उसमें कोई अनुवांशिक विकृति तो नहीं आने वाली। इस सोच के साथ कि हम ऐसे बच्चे को फिर जन्म ना दे, ये एक पॉजिटिव सोच है। क्यों? क्योंकि होने वाला बच्चे के लिए भी ये तकलीफदायक है और ऐसे बच्चे को जन्म देके लेटर ऑन भी जो है ऐसे माता-पिता को दुख का सामना करना पड़ेगा। तो इस सोच के साथ इस टेक्निक को बनाया गया था, लेकिन इस पूरे टेक्निक में यह देखा गया कि उस क्रोमोसोमल पैटर्न में यह भी पता चल जाता है कि रिस्पेक्टिव कैरियोटाइप में The respective karyotype of the developing fetus, जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट चल रहा है, होने वाला बच्चा मेल होगा कि फीमेल, तो इस दिशा में उसका इस्तेमाल होने लगा, क्योंकि या तो उसमें पता चल जाता था एक्स एक्स या एक्स वाई है कि नहीं, एक्स वाई है तो लड़का होगा, एक्स एक्स है तो लड़की होगी। तो इस तकनीक का गलत इस्तेमाल होने लगा, मिसयूज होने लगा, hence it has been banned. इस तरह के उठाए गए गवर्नमेंट और समाज के द्वारा लिए कदम ही रिप्रोडक्टिवली हेल्दी सोसाइटी की पहचान है। ओके कमांडोज, तो ये तो था इस चैप्टर के शुरुआती क्वेश्चन जो बन सकते हैं और आपको इस तरह से ध्यान रखना है। लेकिन अब बात आती है कि the India after independence, after independence जो है, दो बार ऐसा हुआ कि एक घटना से, एक बायोलॉजिकल इवेंट से गुजरा जिसे कहते हैं पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। ठीक है, so the next question oriented point from the chapter, what is population explosion, उसकी डेफिनेशन और इसके क्या ड्रॉबैक्स हैं, और अगर है तो कैसे स्ट्रेटजीज से उनको जो है मिनिमाइज किया जाए एक सुरक्षित भविष्य के लिए, एक बेटर लिविंग स्टैंडर्ड के लिए। क्लियर कमांडोज? तो मेरी बात गौर करिएगा। Rapid increase in population over relatively short period of time, कम से कम समय में तेजी से जो भी संख्या बल है किसी भी जनसंख्या का वो बढ़ जाए, अनएक्सपेक्टेडली बढ़ जाए, यानी डबलिंग टाइम कम हो जाए। मैं बात करूंगा डबलिंग टाइम क्या होता है। किसी भी देश के जो पॉपुलेशन साइज है, ठीक है, कोई भी कंट्री हो उसकी पॉपुलेशन साइज दिए गए समय में कम से कम समय में भी तेजी से उसकी संख्या बल जो है, पॉपुलेशन साइज जो है वो बढ़ जाए, इसे हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं। और ये प्रमाणित है, it is being well evident, evident after independence and even before independence. अगर मैं पूरी दुनिया की बात करूं commandos, point to be noted, ध्यान दीजिए मैं क्या कहने जा रहा हूं, NCERT based data basis fact, ये क्वेश्चन आ सकता है कि उन्नीस सौ, द ईयर 1900 के आसपास पूरी दुनिया की पॉपुलेशन 2 बिलियन थी, 2 अरब था, पूरी दुनिया का पॉपुलेशन 2 अरब था। वर्तमान में करीब करीब 7 अरब है। लेकिन चलिए हम NCERT के डेटा पे ही चलते हैं। आज 7 बिलियन के आसपास है, लेकिन उन्नीस सौ, नाइनटीन हंड्रेड, आज से 120, 122 साल पहले की बात हो रही है। ओके कमांडोज, आज से एक सौ, अ सेंचुरी अहेड है ना, एक सदी पहले मैं बात कर रहा हूं, 1900 के आसपास पूरी दुनिया का पॉपुलेशन 2 बिलियन था और अचानक से यह शूट हुआ 2000, 100 साल के अंदर, 100 साल के अंदर 6 बिलियन यानी 3 टाइम्स, 100 साल के अंदर 3 टाइम्स हुआ, 6 बिलियन हो गया। अब भारत देश की बात करें, इंडिया कहां स्टैंड करता है? इंडिया इसी के बीचों बीच एट इंडिपेंडेंस 1947 के बाद, यानी 1900 और 2000 के ठीक बीच टाइम पीरियड में, ऐसा आप मान के चले, ठीक है। आजादी के समय हम 35 करोड़ थे। कितने थे? 35 करोड़, 350 मिलियन, क्लियर। और 2000 के आसपास, उसी, उसी ईयर 2000 के आसपास हम पहुंच चुके थे करीब करीब क्लोज टू बिलियन, 1 अरब, यानी पूरे इन वर्ल्ड में हर 6 में से एक इंसान भारतीय, ऐसे मानो ना यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, यस है ना। In the world population every, every 1 out of 6, 6 में से एक व्यक्ति क्या था? भारतीय, ऐसे मान के चलो आप। ये फिगर्स ऐसी बता रहा है, yes it's all correct statement, question ऐसी बनेगा कमांडोज, ध्यान रखिएगा। क्रॉस्ड 1.2 बिलियन, और जो है मई 2000, ठीक है, मई 2000 हम 1.2 बिलियन हो चुके थे। कितने? 1.2 बिलियन। ओके कमांडोज, अब आप सब लोग ध्यान दीजिए, रीजन ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, यानी ये सारे फिगर्स कमांडोज गौर करना, मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि ये सारे जो फिगर्स डेटाज है ये क्या बताना चाह रहा है, ये क्या बताना चाह रहा है कि पिछले 70-75, आज 75 साल आजादी के हो चुके हैं, यस, तो पिछले 75 साल में India has gone through, a country like Indian population has gone through, किससे गुजरा? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन से, एक बार नहीं दो बार। उसका कारण क्या है और आगे ऐसा ना हो तो क्या कदम उठाने पड़ेंगे? That's how the chapter question ऐसी बनेगा। तो ध्यान दीजिए, ये बहुत ही question oriented point, NCERT special, NCERT special question, commandos गौर करिएगा, NCERT स्पेशल क्वेश्चन है ये, ऐसी पूछा जाएगा। पिछले 75 सालों में इंडिया जैसे कंट्री में जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की घटना या, अ, अलार्मिंग, अलार्मिंग पॉपुलेशन साइज जो बढ़ा, उसके मूल कारण क्या है? आंसर होगा ऑल the above. Commandos गौर करिएगा, all are correct. Decrease in death rate, decrease in MMR, क्योंकि लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा NCERT में मेंशन्ड है।
लाइफस्टाइल, लोगों का lifestyle, living standard, lifestyle, health facilities बढ़ी हैं, डेथ रेट कम हुआ, एमएमआर, आईएमआर कम हो गया। और सबसे बड़ी बात है कि डेवलपिंग, डेवलपिंग पॉपुलेशन में पिरामिडल एज सेक्स स्ट्रक्चर में जो प्री रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप है, जो बेस ऑफ द पिरामिड है, वो काफी ब्रॉड होता है। ये क्या शो करता है कि number of reproducible age group ज्यादा है, वो बड़ा है, वो बड़ा है। देखिए ना, एक चार में से एक फैक्टर, ऐसे करके याद रखना है कमांडोज, मेरी बात गौर करिएगा, चार फैक्टर्स है, उनमें से तीन डिक्रीज्ड, थ्री डिक्रीज्ड। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ऐसी तो बनेगा कमांडोज, NCERT स्पेशल क्वेश्चन ऐसी तो बनेगा, सब लिखा रहेगा these are the factors, death rate, MMR, लेकिन इन चारों में से तीन, कौन से तीन घटे और किसके बढ़ने से, क्वेश्चन ऐसी पूछा जाएगा। चार फैक्टर्स है, लेकिन आपको यह याद होनी चाहिए कि चार में से तीन फैक्टर्स के घटने से और एक फैक्टर के बढ़ने से। That's the question from NCERT. लिखा है NCERT स्पेशल, NEET स्पेशल। इस पूरे चैप्टर से ये एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है। ये सब क्या है? सेंटेंस बेसिस। अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको जो स्ट्रेटजीज, प्रॉब्लम्स बता रहा था कि हाँ these are the, है ना, in a given expanding population, over population में what are the social problems, आपको पता है क्या सोशल प्रॉब्लम्स है। आरसीएच के अंडर क्या स्ट्रेटजीज अपनाए गए वो भी आपने देखा। ऐसे याद रहना चाहिए। दो क्वेश्चन ये बन गए। इंडिया ने सबसे पहले क्या जो है पॉपुलेशन साइज को कंट्रोल करने के लिए कौन सा, अ, प्रोग्राम स्टार्ट किया? Family planning programme. Reformed programme क्या रहा सोसाइटी को रिप्रोडक्टिवली हेल्दी बनाने के लिए? क्वेश्चन, क्वेश्चन ऐसे बनेगा, रिफॉर्म्ड मतलब नया नए तरीके से उसको लॉन्च किया गया। RCH, reproductive and child health care, जिसमें ये सारे इश्यूज जो समाज में व्याप्त है उसका क्वेश्चन आ गया। या फिर कमांडोज गौर करिएगा, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्या है, कैसे हमने डिफाइन किया, यस यस ध्यान दीजिए, उसके डेटा है हमारे सामने, point to be noted, data है हमारे सामने। अच्छा, अब अगर ये सब सही है, इसके कारण हुआ, तो इसका प्रूफ क्या है कि सेंसस रिपोर्ट, जनगणना 2011 की जो जनगणना रिपोर्ट हमारे पास आई थी, आज से हर 10 साल में कंडक्ट करते हैं, ये तो आप सभी जानते हैं, census is the graphical and statistical data collection of what the human population of any country under government official, uh, programming. Yes, that is called census, जनगणना। तो ग्रोथ रेट भारतवर्ष का 2% से कम रहा, 2% से कम, दैट इज 1.7%, 17 लोग प्रति 1000 प्रति ईयर, इस दर से जो है ग्रोथ रेट रहा। Yes correct, that what we mean, इसका ये मतलब होता है, यही पूछ लेंगे, यस दिस इज करेक्ट। और इस हिसाब से जो है भारत का The India's doubling time is, doubling time कैसे काउंट होता है? DT, doubling time is equal to 70 by X. 70 is called growth constant, 70 is a growth constant, ठीक है, चाई स्क्वायर टेस्ट से उससे पता लगाते हैं। और X stands for growth rate, X stands for growth rate. Commandos गौर करिएगा, X stands for growth rate. तो ग्रोथ रेट का वैल्यू यहां पुट करिए, 70 divided by X, X is growth rate, clear? उससे हमें डबलिंग टाइम पता चलता है। तो 70 डिवाइडेड बाय 1.7 अराउंड 33 इयर्स। आज 2022, इसमें आप 33 साल जोड़ दीजिए, यानी 2055, 2055 ईयर जब होगा उस वक्त इंडिया की पॉपुलेशन, मतलब आज से इस प्रोजेक्शन के साथ, आज से 33 साल बाद प्रेजेंट पॉपुलेशन अगर मैं कह रहा हूं एक अरब 1 बिलियन 35 करोड़ है, एक राउंड फिगर में मैं बात कर रहा हूं, राइट, तो वो 2 बिलियन 70 करोड़ हो जाएगा 2055 तक इसी रेट से। लेकिन मान के चलिए 33 साल की जगह ये 20 इयर्स में ही ये फिगर पहुंच जाए हम कि इंडिया की पॉपुलेशन आज से 20 साल के अंदर होना तो चाहिए 33, लेकिन वो टाइम घट के 20 साल, यानी जितना कम समय में रैपिडली पॉपुलेशन, यानी फिर से इंडिया को पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का सामना करना है। और ये एक अच्छा इंडिकेशन नहीं है क्योंकि man-made resources as well as natural, India एक बायोजियोग्राफिकल हॉटस्पॉट एरिया है, यस सब कुछ ठीक है, यहाँ के रिसोर्सेज हैं, कुछ मैनमेड रिसोर्सेज और एम्यूनिटी सुख सुविधा है, तो आप इतने बड़े, yes that's the issue, drawback. अगला क्वेश्चन कि अगर किसी, क्वेश्चन ऐसी तो बनेगा जो आपने सीखा समझा, कि अगर किसी कंट्री की डबलिंग टाइम कम हो रहा है, doubling time is reduced, what is the impact? Problems of scarcity, कमी, कमी का सामना करेगा, फूड, शेल्टर, क्लोथिंग, रोटी, कपड़ा, मकान और सारी सुख सुविधाएं, <coughs> हाउसिंग, एम्प्लॉयमेंट और दूसरे सैनिटरी, हर चीज में ट्रैफिक, यातायात, आना जाना, ये वो दूसरे रिसोर्सेज बढ़ाने पड़ेंगे और एक बर्डन आ जाएगा, पॉलिटिकल टर्मोइल होने के चांसेस है। There are many problems which are going to be faced by such exploited population. Population explode हो चुका है और दिक्कतें आएंगी समाज में, एक अनबैलेंस्ड आएगा, क्राइम बढ़ेगा, हर तरह का क्राइम बढ़ेगा, सामाजिकता कम खत्म हो जाएगी। यस, लेकिन ऐसा ना हो। Yes commandos, that's the chapter is all about. तो क्वेश्चंस भी इस तरह से पूछे जाएंगे, ध्यान रखिएगा commandos. These are the question patterns, data basis questions, statement wise question, statement आपको क्या पता होना चाहिए, क्या नहीं है, क्या सही है, क्या गलत है, इस तरह से पूछा जाएगा। ओके कमांडोस, अब मैं आगे बढ़ता हूं अगले पॉइंट की तरफ।
How to check the population growth, यही तो मेन मुद्दा है। बाकी सामाजिक जितने भी इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उन पर आप तभी नियंत्रण कंट्रोल कर पाओगे जब पॉपुलेशन साइज कंट्रोल रहेगा। अगर वही कंट्रोल नहीं रहेगा तो फिर कमांडोज कहीं ना कहीं क्लैशेस, सबके अपने अपने एम्बिशंस और महत्वाकांक्षा जिसे कहते हैं, और बहुत सारी ऐसी बातें, इश्यूज उठना शुरू होंगी जो क्लैश करेंगी, जो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा। So the question, next prime question, how to keep a check and take measures, क्या वो कदम उठाए जाने चाहिए, क्या वो सारे तरीके होने चाहिए जिससे कि ये बढ़ती हुई आबादी के लिए जिम्मेदार पॉपुलेशन ग्रोथ रेट को नियंत्रण में रख सके। Okay commandos, let's say so points, बिल्कुल NCERT, option A B C D all the भारतीय जो है सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा जो है यही कदम उठाए गए, जिसमें सबसे पहले लोगों के बीच कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स का सही समय पर इस्तेमाल करके अपने फैमिली साइज को प्लान करना और स्मॉलर फैमिलीज के क्या फायदे हैं आगे चल के जीवन में, इस बात को ज्यादा से ज्यादा जागरूक लोगों को बनाना, ठीक है। और साथ ही साथ प्रमोटिंग स्लोगन हम दो हमारे दो, करेक्ट, हम दो हमारे दो, इस स्लोगन को प्रमोट करना जो इस बात को सही साबित करता है। और ये इसलिए हम दो हमारे दो क्योंकि पॉपुलेशन साइज डिक्लाइन भी नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट एक what is the what is the message, गौर करना कमांडोज, कंटिन्यूटी ऑफ स्पीसीज, कि एटलीस्ट आप अपनी फैमिली को रिप्रेजेंट करने वाले और पॉपुलेशन साइज को बैलेंस इक्विलिब्रियम में रखने के लिए रिप्लेसमेंट लेवल कहते हैं कि दो है ना, दो लोग माता पिता जो है male female as a couple, दाम्पत्य जीवन में वो दो बच्चे, दो लड़के दो लड़की, एक लड़का लड़की, what ever the ratio, इस इस तरह से वो उत्पन्न करके जाए, बर्थ देके जाए कि आने वाले समय में जब वो नहीं रहेंगे तो पॉपुलेशन साइज एटलीस्ट बैलेंस रहेगा, कम से कम डिक्लाइन भी ना हो, बढ़े ना लेकिन डिक्लाइन ना हो, इसी को ही कहते हैं रिप्लेसमेंट लेवल। हम दो हमारे दो का मतलब यह है कि आप अपने जीवन में इतने बच्चे करके जाए कम से कम दो, जिससे कि आने वाले भविष्य में, निकट भविष्य में जब जब आप दोनों ना रहे, माता पिता ना रहे, तो भी पॉपुलेशन साइज कांस्टेंट आए। आ गई मेरी बात समझ में? रिप्लेसमेंट, आप अपने आप को रिप्लेस करके गए, आप दो लोग थे और दो संतान उत्पन्न करके, मैंने संतान कहा, ऑफस्प्रिंग्स। कमांडोज मेरी बात आ रही सबको समझ में? This is the point of understanding, सही बात है। मैरिजेबल एज ग्रुप को जो है बढ़ाकर, है ना, क्योंकि नहीं तो हेल्थ रिलेटेड इश्यूज, खासकर जो है प्रेगनेंसी से रिलेटेड, कम उम्र में जो है फीमेल का शरीर क्या वाकई में फिजिकली मेंटली तैयार है मदरहुड को कैरी करना, पहले तो क्या बोलते हैं प्रोक्योर करना, फिर उसको कैरी करना। इसलिए कम से कम शरीर मानसिक भौतिक रूप से फिजिकली मेंटली सोशली तैयार हो जाए मैरिज जैसे एक खास प्रकार के रिलेशनशिप में एंटर करके आगे के जुड़े हुए जितने भी उसके आ, क्या बोलते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज है एज अ पेरेंट, उसको सही से निभा सके, उस उम्र के पड़ाव को पार करे रिस्पेक्टिव मेल फीमेल एक प्रॉपर एज डिफरेंस के साथ 18। तो this is a statutory legal age group जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन ने तय किया है। 18 साल किसके लिए? यस कमांडोस, फीमेल्स के लिए, और मेल्स के लिए 21 इयर्स। इसके दो, इसके अलावा भारत सरकार ने कुछ और भी कदम उठाए जिससे कि लोगों में एक प्रलोभन, इंसेंटिव्स कहते हैं, ऐसे सारे फैसिलिटीज कि अगर आपने भारत सरकार के नियमों का पालन किया तो आपको इसका क्या लाभ मिलेगा, इस तरह की बातों को प्रमोट करना जिससे कि लोग इस बात को समझे और पॉपुलेशन ग्रोथ रेट मेंटेन करने में अपना रोल प्ले करें। Okay commandos, are you getting the logic? Next, अब बात आती है कॉन्ट्रासेप्शन। कमांडोज गौर करिएगा, जो मेन पॉइंट है कि पॉपुलेशन साइज कंट्रोल करने के लिए जो है वेरियस स्मॉलर फैमिलीज, राइट। अब मैं इस पर बात करने जा रहा हूं कॉन्ट्रासेप्शन क्या है और उसके क्या रूल्स हैं, क्या तरीके होने चाहिए, क्या मेथडोलॉजी होने चाहिए, इस तरह से क्वेश्चन बनेंगे। तो मैं पॉइंट टू पॉइंट रीड करके अब आपके सामने क्वेश्चन फ्रेम अप करूंगा। ओके, चलिए देखते हैं कमांडोज। ओके कमांडोज, अब हम बात करेंगे कॉन्ट्रासेप्शन, ठीक है, कॉन्ट्रासेप्शन पर हम बात करेंगे कमांडोज, ध्यान दीजिएगा, very very important, very important topic of the chapter. Indeed सबसे ज्यादा क्वेश्चन ओरिएंटेड इस चैप्टर का अगर है तो वो तीन ही टॉपिक्स है, ये ध्यान रखिएगा। एक है बर्थ कंट्रोल मेथड, दूसरा एमटीपी, तीसरा है एसटीडी एंड इनफर्टिलिटी, ठीक है। ये वो टॉपिक्स है इस चैप्टर के जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस बन सकते हैं। क्लियर? तो आगे बढ़ते हैं हम हमारे डिस्कशन के साथ कि contraception is defined as interference methodology. Conception मतलब एक वुमन का अपने मैरिड लाइफ में रिस्पेक्टिव प्रेगनेंसी को अचीव करने के लिए किया गया क्वाइटस, सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है। तो जब वो सक्सेसफुली उसको अचीव करते हैं उसको कहते हैं कंसेप्शन। लेकिन कोई भी एक ऐसा तरीका जो कि इस प्रोसेस में बाधा बने, हर्डल बने, इंटरफेरेंस की तरह मेथडोलॉजी में काम आए, That approach is called contraception with the aim to control the birth, to plan a family in a small size as per the need. एक दंपत्ति अपने जीवन में कितने बच्चे और कितने अंतराल के साथ, यानी एज डिफरेंस के साथ अपने लाइफ में दो बच्चों को प्लान कर रहे हैं। हम दो हमारे दो के स्लोगन को ध्यान में रखते हुए उस मेथडोलॉजी को हम कॉन्ट्रासेप्शन बर्थ कंट्रोल मेथड कहते हैं। अब इसमें क्वेश्चन ये बनेगा कि क्या वो मेथडोलॉजीज है, जो भी तरीके हैं, अल्टीमेटली इस मोटिव को, इस उद्देश्य को पूरा करने के क्या साइंटिफिक अप्रोच है, कौन-कौन से ऐसे स्टेप्स है जहां पर इंटरफेरेंस करके बर्थ को कंट्रोल किया जा सकता है, दिए गए बच्चे को जो है रोका जा सकता है जन्म से, ठीक है। Because the main motive is, उद्देश्य है कि जब तक बच्चा ना चाहे और उसके अलावा सक्सेसफुल इंटरकोर्स होता रहे without conceiving, without conceiving. Okay commandos, that's the objective of contraception. तो चलिए, देयर आर फोर, आंसर होगा ऑल द फीमेल्स पे अप्लाई होता है, ओवुलेशन को रोका जा सकता है या फिर इंसेमिनेशन को रोका जा सकता है, दोनों ही हो गए तो फर्टिलाइजेशन को रोका जा सकता है, फिर ओवुलेशन, इंसेमिनेशन, फर्टिलाइजेशन ये सब हो गया तो एट लास्ट इंप्लांटेशन को रोका जा सकता है। ये चार अप्रोचेस से जो है कॉन्ट्रासेप्शन अचीव किया जाता है। तो जितने भी मेथडोलॉजी से उसमें ध्यान देने वाली बात है क्वेश्चन सॉल्व करते समय कि किस मेथड को अपनाने से जो बर्थ कंट्रोल हो रहा है, क्या वो इंसेमिनेशन रोक के, के ओवुलेशन रोककर, इंप्लांटेशन या फर्टिलाइजेशन। अंडरस्टूड कमांडोज? ये है क्वेश्चन अप्रोच डेवलप होने के लिए, ऐसे आपको ध्यान रखना है। ओके कमांडोज, चलिए आगे बढ़ते हैं। आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथडोलॉजी कुछ भी हो, एक आदर्श गर्भ निरोधक पद्धति क्या होना चाहिए, उसकी क्या परिभाषा है, what is the definition of an ideal contraceptive method, that's the next question of the topic. Commandos, इस बात को ध्यान में रखते हुए आप सब लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर यूजर फ्रेंडली, स्वाभाविक बात है, शब्द का यह मतलब है कि जो उसको उपयोग में, जो कंज्यूमर है वो उसको इस्तेमाल करने लायक हो, उसे आसानी से समझ में आए, तभी तो उसका इफेक्टिवनेस उस पे आएगा। अगर उसको उसको इस्तेमाल करने का सही तरीका ही नहीं पता या उसने किसी गलत औपचारिकताओं से उसका प्रयोग कर लिया तो फिर उसका असर ही नहीं आएगा और ऐसा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड फेल हो जाएगा। तो जो भी तरीका बनाया जाए, साइंस को यह ध्यान रखना होगा कि वो यूजर फ्रेंडली होना चाहिए। ओके, फिर इजीली अवेलेबल, इजीली है ना, चीपेस्ट, आसानी से उपलब्ध हो, कॉस्ट इफेक्टिव भी हो, है ना। काफी महंगा होगा तो बहुत से लोगों के अप्रोच में ही नहीं होगा कि वो इस प्रकार के खर्च जो एक्सपेंडिचर को कैरी कर सके, बर्दाश्त कर सके। तो कहने का मतलब है एक तो आसानी से मार्केट में उपलब्ध होना चाहिए, नियर टू हैंड, और दूसरी बात है कॉस्ट इफेक्टिव। इसके अलावा नो साइड इफेक्ट। हाँ, ये सबसे बड़ा प्रश्न होता है किसी भी कॉन्ट्रासेप्टिव इफेक्ट का कि लंबे अरसे तक उसका इस्तेमाल पर शरीर पर कोई मैल इफेक्ट, कुप्रभाव तो नहीं पड़ेगा, और अगर ऐसा है तो वो मिनिमाइज हो, रेक्टिफाई हो। And finally the more important concern is it should be reversible. जब तक इस्तेमाल करें तब तक ही कॉन्ट्रासेप्टिव प्रभाव रहे। जिस दिन बच्चे को हम प्लान करें, रिस्पेक्टिव कपल ऐसा सोचता है कि जब हम प्लान करें और ऐसे उपयोग करना बंद कर दे तो फर्टिलिटी, प्रजनन क्षमता, फर्टिलिटी दोबारा रीएस्टैब्लिश हो, मींस वो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड रिवर्सिबल होना चाहिए, इरिवर्सिबल नहीं होना चाहिए कि ऐसा इस्तेमाल किया कि फर्टिलिटी ही जो है डिसअपियर हो गया। नो कमांडोज, ऐसा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का उद्देश्य आमतौर पे नहीं होना चाहिए इन कॉमन। क्लियर कमांडोज? तो मैं उम्मीद करता हूं मेरे इस बात के साथ आप क्वेश्चन समझ पा रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेचुरल मेथड। तो चलिए सबसे पहले हम NCERT के अकॉर्डिंगली देख रहे हैं नेचुरल मेथड, जिसमें शब्दों को गौर करिए कमांडोज। क्वेश्चन आएगा कि avoiding chances of ovums, avoid कर रहे हैं, पूरी तरह रोकेंगे, हंड्रेड परसेंट नहीं रोक सकते, उस स्पर्म और ओवम के फ्यूजन को काफी हद तक मिनिमाइज कर देना, अवॉइड the chances वाली बात आ रही है नेचुरल मेथड में। अब उसके भी तीन तरीके हैं, ऑल the above answer होगा। पहला है पीरियोडिक एब्स्टिनेंस रिदम मेथड उसको कहते हैं। ये एक अस्थायी टेम्पररी अवॉइडेंस है, टेम्पररी अवॉइडेंस ऑफ इंटरकोर्स, कुछ समय के लिए जो है मैथुन क्रिया से अवरोध रहना, जिसे हम कहेंगे कि avoiding temporarily the tendency to intercourse, ठीक है, फिजिकल कांटेक्ट में कुछ समय तक अस्थायी रूप से ना रहने की प्रवृत्ति। और ये मेंस्ट्रुअल, मेंस्ट्रुअल साइकिल के दसवें से सत्रहवें दिन माना जाता है, जिसे फर्टाइल पीरियड माना गया है। एक रेगुलरली साइक्लिंग, एक रेगुलरली मासिक चक्र दर्शाने वाले फीमेल को अपने मासिक चक्र मेंस्ट्रुअल साइकिल के टेंथ से सेवनटीन्थ डे, जिसको रिस्क पीरियड माना गया है, अगर कपल वाकई में ही बच्चा नहीं चाहते और उस नेचुरल मेथड को अपनाते हैं तो उनको तीन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा कि ovulatory day, mid day of the cycle fourteenth होता है, तो दसवें से सत्रहवें दिन पे ये दिन आता है, तो पहला जानकारी ये होना चाहिए। दूसरा जो है ओवम का सर्वाइवल जो है समय होता है करीब करीब चौबीस घंटे, चौबीस घंटे का फॉर अ डे, चौबीस घंटे का, और स्पर्म सर्वाइव करता है, यस कमांडो, स्पर्म सर्वाइव करता है तीन से पांच दिन। ये तीन बातें जानकारी में होना चाहिए।
इस मेथड को अपनाने के लिए। करेक्ट स्टेटमेंट क्वेश्चन आएगा, आंसर इस तरह से होगा। मेरी बात आ रही सबको समझ में? ठीक है कमांडोज, चलिए आते हैं अगला विड्रॉल कॉइटस मेथड जिसको कहते हैं, जिसमें गौर करिए एक शब्द में उसकी परिभाषा, the definition of withdrawal coitus interruptus, withdrawal method is avoid insemination. Insemination को रोकना यानी इंटरकोर्स करते हुए अपने इमोशंस पर काबू पाकर, यस कमांडोज, इमोशंस पर काबू पाकर इजैकुलेशन से पहले ही, ऑर्गेज्म अचीव करने से पहले, इजैकुलेटेड होने से पहले ही पेनिस, इरेक्टेड पेनिस को विड्रॉ कर लेना वेजाइना से, इस अप्रोच को कहते हैं विड्रॉल कॉइटस इंटरप्टस। ठीक है, अवॉइड इंसेमिनेशन, ध्यान देने वाली बात है। छोटे-छोटे ये शब्द हैं, इससे करके आपको क्लियर सब चीजें आप ध्यान से देखिए। अवॉइड चांसेस सही बात है, लेकिन कैसे, क्या अवॉइड करना? इंटरकोर्स ही ना करना। इंटरकोर्स कर रहे हैं लेकिन क्या अवॉइड कर देना? इंसेमिनेशन को अवॉइड कर देना। अंडरस्टूड कमांडोज? और फिर ध्यान दीजिए एक और तरीका, lactational amenorrhoea, intense lactating mother, एक जन्म दिए बच्चे के, बच्चे को जन्म देने के पश्चात, नवजात के जन्म के पश्चात, after giving birth to the newborn, parturition के तुरंत बाद छह महीने तक प्रभावी है ना, मैक्सिमम छह महीने तक ये प्रभावी होता है। Due to the effect of prolactin, prolactin के असर से इनहिबिटरी इफेक्ट रहता है किसके रिलीज पर? जीएनआरएच और गोनाडोट्रोफिन, जिसके चलते हुए फॉलिकुलर डेवलपमेंट नहीं होता, ओवम रिलीज नहीं होता, ओवुलेशन नहीं होता। तो एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुएशन इस बात का इंडिकेशन है, बायोलॉजिकल इंडिकेशन कि जब तक बच्चे का सकलिंग, दूध पीने की हैबिट करीब करीब छह महीने औसतन एवरेज बना रहता है, तब तक मेंस्ट्रुएशन नहीं होगा। और मेंस्ट्रुएशन ना होना इस बात का इंडिकेशन है कि अंदर ओवम अवेलेबल नहीं है, तो भी जो है अगली प्रेगनेंसी अचीव नहीं होगा। ठीक है, इसको हम कहते हैं lactational amenorrhoea. All the three are natural methods. चलिए कमांडोज आगे बढ़ते हैं। Natural method, avoiding chances of ovum and sperm meeting के ये सारे ऑप्शंस हो गए आपके सामने। ठीक है, एक तो ये क्वेश्चन ऐसा बनेगा और ये सारे डेफिनेशंस, ये जो पॉइंट आपके सामने मैं फिर से बोल रहा हूं, इसको ध्यान दीजिए कमांडोज कि किस तरह से लिखा हुआ है। मैच द कॉलम पैटर्न से क्वेश्चन आएगा, आपको सही सही मैचिंग करनी है कि किसमें क्या जो है होता है और किस बात का ध्यान रखा जाता है। टेम्पररी अवॉइडेंस ऑफ सेक्स, ठीक है, अवॉइड ऑफ इंसेमिनेशन, और यहां पर तो मेंस्ट्रुएशन ही नहीं होता। करेक्ट स्टेटमेंट आ गई मेरी बात समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, बैरियर मेथड। अब अगले पॉइंट पे आते हैं, barrier method prevent meeting of ovum and sperm physically. वहां भी प्रिवेंट अवॉइड कर रहे थे, पहले वाले में नेचुरल मेथड में क्या हो रहा था, अवॉइड कर रहे थे, और यहां इंड्यूस करते हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है फिजिकली स्पर्म ओवम को मीट नहीं होने देंगे। तरीके क्या क्या हैं, बैरियर, फिजिकल बैरियर, एक है available for both male and male and females दोनों के लिए रबर लेटेक्स मेड शीट जो है female condoms as well as male condoms available है। Nirodh is the popular brand name. Block entry of sperms into female reproductive tract, correct, correct. और point to be noted, disposables, only once in a use, disposable protect from STIs and AIDS also. कौन सा ऐसा बैरियर मेथड है ऐसे करके? Now this is the most promising line, question oriented, तब आपको आंसर करना है कॉन्डम, क्योंकि ऑप्शन में डायफ्राम, सर्विकल कैप, वॉल्ट भी लिखा रहेगा, लेकिन नहीं, आंसर होगा कॉन्डम। मेल फीमेल कॉन्डम जो है, condoms are disposable and STI AIDS से बचाने का भी काम करता है, द ओनली बैरियर मेथड। जबकि फीमेल्स के जो कुछ बैरियर्स हैं, डायफ्राम, ये, ये रीयूजेबल भी है और इनको इफेक्टिव बनाने के लिए इनमें स्पर्मासिडल क्रीम, जेलीज, फोम्स का भी इस्तेमाल होता है। यस, करेक्ट। और ये भी स्पर्म की एंट्री को रोकता है। तो these are the diagrams, NCERT में ये डायग्राम्स बने हैं, आपको डायग्राम से रिकॉग्नाइज करना है। अगला हॉट टॉपिक है इस चैप्टर से, that is what you mean by intrauterine devices. ये एक डिवाइस है, कमांडोज गौर करिएगा, एक है ना, यानी जो यूजर होगा उसे मेडिकल असिस्टेंस चाहिए, ट्रेंड फिजिशियन नर्सेज ही जो है इसको फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में जो है प्लेस करेंगे, मेडिकली इंसर्ट करेंगे। Clear? Yes, widely accept by females in India. Commandos गौर करिएगा, कौन सा कॉन्ट्रासेप्टिव इंडिया में बहुत ज्यादा पॉपुलर और वाइडली एक्सेप्टेड है? आंसर होगा आईयूडीज। ओके, और ये दो तरह के होते हैं, नॉन मेडिकेटेड एंड मेडिकेटेड। सबसे पहले तो आपको कमांडोज ध्यान रखिएगा, ये बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि मेडिकेटेड और नॉन मेडिकेटेड का क्या मतलब है। NCERT बेसिस, NCERT में सिर्फ एग्जांपल लिखा है, लेकिन गौर करिएगा कि ऐसे आईयूडीज जिनके इंसर्ट करने पर एज सच वो कुछ रिलीज नहीं करते हैं, वो, वो क्या करवाते हैं, वो हल्का सा जो है इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स बढ़ा देते हैं। गौर करिएगा मैंने क्या कहा, लिप्स लूप्स जो है इस तरह के डिवाइस हैं जो कि सर्विकल और पूरे यूट्रिन लाइनिंग में इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स बढ़ा देते हैं और अंडरलाइंग फैगोसाइटिक मैक्रोफेजेस सेल्स को एक्टिवेट कर देते हैं और वो फिर स्पर्म्स को फैगोसिटाइज कर देते हैं। Understood? This is called non medicated. कहने का मतलब है कि, कि कोई बाहरी एजेंट नहीं, वो हमारे ही यस फीमेल बॉडी के ही immune system cellular barrier second line of defence को एक्टिवेट कर देते हैं, जो कि एंटी फर्टाइल इफेक्ट लाता है, एंटी फर्टाइल इफेक्ट लाता है by creating phagocytosis of sperm. This is what non medicated IUD means. Clear? Okay, मेडिकेटेड आईयूडी का फिर क्या मतलब होता है? अब यहां पर आप देखिएगा, ये भी दो तरह के हैं। एक में जो है इनऑर्गेनिक मटेरियल कॉपर रिलीजिंग, अब वो कॉपर डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, है ना। This is the medicated approach की दवाई की तरह ये एलिमेंट उसके आयंस दवाई का काम करते हैं। यहां कोई दवाई नहीं था, नॉन मेडिकेटेड मतलब देयर वाज नो मेडिसिन, बस एक डिवाइस जो कि एक इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स जनरेट करा देते हैं और उसके वजह से जो है लोकली क्या रिलीज हो गए थे, कौन एक्टिवेट हो गए थे, macrophages, phagocytic cells to cause the phagocytosis of the sperm. लेकिन यहां आप देखिए दवाई की तरह कॉपर जो उन आईयूडी से रिलीज होते हैं, कॉपर टी, कॉपर सेवन मल्टीलोड एग्जांपल्स हैं, वो स्पर्म की मोटिलिटी और फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी को कम कर देते हैं। Clear, clear. See the approach, definition और एग्जांपल के साथ ऐसे करके कमांडोज क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखिएगा। यस, हार्मोन रिलीजिंग, अब ये क्या करते हैं, they prevent implantation, they check, they prevent. वो कहां बाधा लाते हैं, इंप्लांट नहीं होने देते सर्विक्स को हॉस्टाइल, जिससे कि स्पर्म्स प्रॉपरली एंटर ना कर पाए, या फिर कर भी गए तो इंप्लांट नहीं हो पाएगा फर्टिलाइजेशन के बाद। So this is how you have to remember. और इसके एग्जांपल में प्रोजेस्टेरोन एंड एलएनजी 20 याद रखना है। Okay commandos, very very important, very very important. चलिए अगला पॉइंट, ओरल कंट्रासेप्टिव मेथड्स। हालांकि अलग-अलग तरह के मेथडोलॉजीज अभी तक आपने देखे, नेचुरल बैरियर, हम्म, और इसके बाद अभी-अभी मैंने आईयूडीज की बात की। अब मैं बात करूंगा एक ऐसे खास कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो टैबलेट फॉर्म्स में अवेलेबल है। ध्यान दीजिए, they are available in tablet form, popularly called pills. ठीक है, पिल्स दो तरह के, स्टेरॉइडल एंड नॉन स्टेरॉइडल होते हैं, जिनमें केमिकली यस या तो प्रोजेस्ट्रॉन या प्रोजेस्ट्रॉन सिंथेटिक, सिंथेटिक वर्ड जरूर रहेगा, ध्यान रखिएगा कमांडोज। ठीक है, ये हमारे नेचुरल प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन नहीं होते, synthetically designed progesterone oestrogen combination उसमें मौजूद होता है। Yes, it is a correct statement. ऐसे करके आपको ध्यान रखना है। और ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसा कि मैंने अभी नाम रखा, ये दो तरह के पिल्स होते हैं। एक होता है स्टेरॉइडल, केमिकली स्टेरॉइडल कंपोज, दूसरे नॉन स्टेरॉइडल। या फिर इस्तेमाल और ऑब्जेक्टिव क्या है इस्तेमाल करने का, एम क्या है, बर्थ को कंट्रोल करना, लेकिन सोशल कॉन्फ्रंटेशन यानी सामाजिक रूपरेखा में दो अलग-अलग परिस्थितियां हैं, इसलिए इन पिल्स को भी दो तरह के बनाए गए हैं, रेगुलर पिल्स, इमरजेंसी पिल्स। फिलहाल मैं जो स्टेरॉइडल नॉन स्टेरॉइडल की बात कर रहा हूं, ये रेगुलर पिल्स हैं, वो भी दो तरह के केमिकल कंपोजिशन के बेसिस पे। कमांडोज ध्यान रखिएगा मेरी बात, सामाजिक रूपरेखा को ध्यान में रखते हुए ऐसे पिल्स भी दो तरह से दो अलग-अलग परिस्थितियों में इस्तेमाल करने के लिए कमांडोज NCERT में यह बात मेंशन्ड है जो आपको समझना होगा।
है ना, हर बात जो है समझाई नहीं जाती, कुछ बातें समझ लेनी पड़ती कि NCERT आपको बोलना क्या चाह रहा है, और जिस दिन आप ऐसे समझ गए तो वाकई में ही क्वेश्चन पिकअप करना आप भी सीख जाओगे, और यही बायोमेंटर कमांडोज की पहचान है। मेरी बात आ रही है समझ में कमांडोज? चलिए मैं अपने बात को, अपने स्टेटमेंट को साबित करता हूं। ध्यान दीजिए मैंने क्या और कैसे बोला। मैंने कहा yes we are not talking about the oral contraceptive pills. Yes, method एक ऐसा मेथड जिसमें मेडिसिन जो है टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है, छोटे छोटे होते हैं, इनको पिल्स कहते हैं, और ये पिल्स खुद दो तरह के हैं इनकी केमिकल कंपोजिशन के बेसिस पे। लेकिन जैसे मैं रेगुलर और इमरजेंसी पिल कहता हूं, यहां बात आके अलग हो जाती है। फिलहाल रेगुलर पिल्स आपके सामने हैं जो कि या तो प्रोजेस्ट्रॉन प्योरली या प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन की कॉम्बिनेशन में अवेलेबल है, और दो तरह से अवेलेबल है, स्टेरॉइडल, नॉन स्टेरॉइडल। स्टेरॉइडल जो होता है उसके एग्जाम्पल से माला एन, माला डी, अलग-अलग तरह के ब्रांड नेम्स होते हैं, ठीक है। 21 डे पिल्स, कंबाइंड पिल्स इनको कहते हैं। क्यों कहते हैं? मैं एक flow chart presentation plus graphical presentation से अभी मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन कमांडोज ऐसे करके आपको याद होने चाहिए कंसेप्ट्स, जिससे कि आप क्वेश्चन मार्क कर सके। अंडरस्टूड? ओके, नॉन स्टेरॉइडल पर आते हैं। Saheli is the most common example. Centchroman उसके अंदर मॉलिक्यूल होता है, वो कैसे काम करता है मैं बात करूंगा। उसको वंस अ वीक पिल कहते हैं। क्यों? क्योंकि उसका डोसेज और कंज्यूम करने का अपना एक तरीका है, और 21 days daily pills during menstrual cycle का क्या मतलब है, यही बात मैं अब आपको समझाने जा रहा हूं। ओके कमांडोज, चलिए आगे बढ़ते हैं। Steroidal pills Mala D Mala N taken orally for 21 days, लगातार रोज एक डेली पिल्स, क्यों रोज एक पिल लगातार 21 दिन तक मेंस्ट्रुअल साइकिल में लेना है, लेकिन कब शुरू करना है और कब तक, यही समझने वाली बात है। कमांडोज, मैं एक लाइन देना चाहूंगा, एक स्टेटमेंट आपके सामने रखना चाहूंगा कि इन डेली पिल्स को 21 days on, yes commandos, 20 days on, 7 days off pills भी कहते हैं। गौर करिएगा commandos, the language what I am using, मैं किस शब्दों में अपनी बात रख रहा हूं। 21 दिन लेना है, 7 दिन नहीं लेना है, और वो 7 दिन कब नहीं लेना है यही NCERT में ब्रैकेट में इस तरीके से लिखा है, जो एक कंफ्यूजन क्रिएट करता है समझने में। लेकिन कमांडोज आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये आपकी पहचान नहीं है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने अभी अभी ये बातें रखी आपके सामने, रेगुलर पिल्स दो तरह के, स्टेरॉइडल एंड नॉन स्टेरॉइडल, मैंने उनका डिफरेंस बताया, जिसमें एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन कॉम्बिनेशन है स्टेरॉइडल पिल्स होंगे, और नॉन स्टेरॉइडल मतलब सेंटोक्रोमन नाम का मॉलिक्यूल होता है, जिसे सीडीआरआई लखनऊ इंडिया जो है उन्होंने बनाया और अवेलेबल कराया एज अ कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स। ठीक है कमांडोज, आगे बढ़ते हैं।
अब आप देखिए यहां पर आपके सामने ग्राफ है। सपोज मैं आपके सामने एग्जांपल लेता हूं the molecule with a brand name Mala D, और this is a graphical presentation पूरे 21 डेज, ओके कमांडोस, पूरे 28 डेज आपके सामने हैं और इनमें से आप देख सकते हैं first five days, first five days menses, M मतलब menses, okay, menses phase, menstrual cycle का शुरू के 5 दिन। अब एज पर द कंसेप्ट वो गोलियों के पैकेट्स, स्ट्रिप्स जो हैं, ठीक है, उसमें रिस्पेक्टिवली डे 1 से लेकर 21 डे तक के लिए मॉलिक्यूल्स होते हैं, छोटे छोटे टैबलेट्स लगातार सीरीज में लेना है। पहली गोली कब लेनी है? That is during the, during the menstrual period. जैसे ही मेंस्ट्रुअल पीरियड शुरू होगा उन फर्स्ट 5 डेज में, सपोज आई से आज डे 1 है, आ, आज, आज डे 1 है मतलब प्रोफ्यूज ब्लीडिंग, मेंसेस जो ब्लड लिक्विड फॉर्म में फ्लो करता है। कमांडोज गौर करिएगा मैंने क्या कहा, yes the shedded endometrium with blood vessels flow as liquid called menses profusely. ठीक है, शुरुआत होती है डे 1 वही कहलाएगा। उस दिन या दूसरे दिन से, इन्हीं 5 दिन के अंदर से जो है मान के चलिए थर्ड डे से लेना शुरू किया, आज से ब्लीडिंग स्टार्ट हुआ, परसों से जो है एक एक गोली लेना शुरू किया, यस डे 1 डे 2 डे 3, अब लगातार लेते जाना है for 21 days. For how many? 21 days लगातार, without a gap, without a gap बोला मैंने, without a gap 21 days regularly around. जैसे ही मेंसेस शुरू होगा, ठीक है, डे 1 2 3 के अंदर, उन्हीं उन 5 दिनों के अंदर, 5 डेज का मेंसेस उन्हीं 5 दिनों के अंदर ही शुरू कर देना है। जितना अर्ली ले उतना अच्छा। मेंसेस चालू, गोली चालू, दैट्स द फिनोमेना. क्लियर? ध्यान रखने वाली बात। और उससे क्या होगा, what they have, they have a combination of progesterone estrogen, उसके अंदर प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन, और उनका कैसा इनहिबिटरी इफेक्ट किस पर रहेगा? इनहिबिटरी इफेक्ट एफएसएच और एलएच के रिलीज पर इनहिबिटरी इफेक्ट रहेगा प्रोजेस्ट्रॉन का, एनओवुलेटरी। यस कमांडोज। और ईस्ट्रोजन इसलिए होना चाहिए क्योंकि ईस्ट्रोजन क्या करेगा, वो रप्चर्ड, रप्चर्ड और शेडेड एंडोमेट्रियम जो ब्लीडिंग में बह गया, ठीक है, उसके लिए रीएपिथलाइजेशन यानी एंडोमेट्रियम लेयर को हल्का फुल्का, ज्यादा नहीं, थिन थिन, क्योंकि बहुत ज्यादा भी करेंगे तो इंप्लांटेशन होगा। तो मैं कमांडोज 3 बातें आपके सामने रखूंगा NCERT का, कि hormonal pills, contraceptive pills, oestrogen progesterone combined pills किस तरह से अपना काम करते हैं वो समझा रहा हूं इस ग्राफ के थ्रू। ध्यान दीजिए सब लोग। यस कमांडोज, कि प्रोजेस्ट्रॉन एफएसएच एलएच को डिमिश रखता है, फॉलिकुलर डेवलपमेंट नहीं होगा तो ओवुलेशन भी नहीं होगा। यस, और ईस्ट्रोजन के असर से endometrium layer thin, comparatively thin develop होता है, बट इतना डेवलप नहीं होता प्लोरिफरेट कि वो इंप्लांटेशन को, इंप्लांटेशन को जो है प्रमोट करे, एंटरटेन करे। अब आप कहोगे कमांडोज कि इंप्लांटेशन होने की तो बात आती ही नहीं है क्योंकि ओवुलेशन ही नहीं हुआ, but different contraceptive pills work with different effect. कुछ ऐसे भी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होते हैं जो इंप्लांटेशन को रोकते हैं, कुछ ऐसे भी, अ, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होते हैं जो सर्विक्स को, NCERT में जो तीनों पॉइंट्स लिखे हैं मैं उसको जस्टिफाई कर रहा हूं कमांडोज, आ रही ना मेरी बात समझ में? सो ऑल पॉसिबिलिटीज लेके चलते हैं कि अगर ओवुलेशन हो भी गया, फर्टिलाइजेशन हो भी गया, यस ठीक है, तो फिर, तो फिर इंप्लांट नहीं होगा, हालांकि ओवुलेशन ही नहीं होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान रखिएगा कमांडोज, मैंने क्या कहा, ओवुलेशन नहीं होगा, फिर एंडोमेट्रियम डेवलप होगा, थिन एंडोमेट्रियम डेवलप होगा, ग्लैंडुलर नहीं होगा उतना, क्लियर, ड्यू टू इस, these are all synthetic. कैसे एस्ट्रोजन होते हैं? सिंथेटिक एस्ट्रोजन होते हैं। तो प्रोजेस्ट्रॉन की वजह से एफएसएच एलएच डिमिश रहेंगे, ओवुलेशन नहीं होगा, एस्ट्रोजन के कारण थिन एंडोमेट्रियम डेवलप होगा, एज वेल एज जो सर्विकल वॉल से म्यूकस सिक्रीशन होता है to retard the sperm entry. अगर स्पर्म वहां से एंटर भी करना चाहेगा तो वो उस पैमाने से नहीं कर पाएगा जितना कि कर सकता था। तो ये तीन तरीकों से one by one cumulative effect, बारी बारी से अपने असर से अल्टीमेटली जो है कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स एक सेफ हाईली इफेक्टिव कॉन्ट्रासेप्शन का काम करता है विथ लिटिल साइड इफेक्ट्स भी है कमांडोज। लेकिन उन साइड इफेक्ट्स को कैसे सबसाइड कर सकते हैं मैं इस पे भी बात करूंगा। फिलहाल ये था उसका असर। और फिर जैसे ही 21 दिन लगातार लेंगे उसके बाद 7 डेज है ना, पिल फ्री, पिल फ्री डेज कहते हैं, 7 डेज गैप पिल फ्री, उस दौरान नहीं लेना है। उन्हीं 7 दिनों के अंदर अगला मेंसेस कभी भी हो सकता है, उन्हीं 7 दिनों के अंदर फिर से एक मेंसेस होगा। NCERT यही कहता है, अगला स्ट्रिप, गोली की अगली स्ट्रिप उन्हीं मेंसेस के दौरान पिछले मेंसेस की तरह शुरू कर देना है, लेकिन गैप बीच में कितना आया, 7 डेज का। ये NCERT समझाना चाह रहा है। अंडरस्टूड कमांडोज? मेरी बात आ रही सबको समझ में? This is a very promising explanation, try to understand once again कि आप एक रेगुलरली, रेगुलरली साइक्लिंग फीमेल में एफएसएच एलएच शुरू में ज्यादा रहता है और ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन सेकंड हाफ में, ईस्ट्रोजन पहले और ऐसा करके आप जानते हैं this is regular cycling कि शुरू के 14 दिन ईस्ट्रोजन और आखिरी के 14 दिन प्रोजेस्ट्रॉन। लेकिन यहां ऐसा नहीं है, डे 1 से धीरे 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 प्रोजेस्ट्रॉन ईस्ट्रोजन का लेवल बढ़ता जाता है, जिससे एफएसएच एलएच डाउन रहता है, जिससे ओवुलेशन चेक, नो ओवुलेशन।
इसके अलावा इंप्लांटेशन के लिए एंडोमेट्रियम भी बहुत थिन डेवलप्ड है, नहीं हो पाता, इंप्लांटेशन नहीं होगा। क्लियर? और इसके अलावा स्पर्म की एंट्री भी रिटार्ड। तीन तरीके से ये हार्मोन पिल्स काम करते हैं और इस बात को एश्योर करते हैं इफेक्टिवली कि बर्थ कंट्रोल हो जाए as a contraception method. Clear? इसके अलावा जो सेवन डेज के गैप का कंसेप्ट है, जिस दिन से गोली लेना शुरू करते हैं, it should be around the day of menses. ध्यान रखिएगा, जैसे ही मेंसेस चालू गोली लेना चालू, लेकिन विदाउट अ गैप लगातार इक्कीस दिन, इक्कीस डेज ऑन, इक्कीस दिन तक लिया, इक्कीस दिन के बाद सात दिन नहीं लेना है, पिल फ्री डे कहते हैं। उन्हीं सात दिनों के आखिरी आते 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 मेंसेस फिर हो जाएगा, मेंसेस हो ही जाएगा और उसमें फिर से नेक्स्ट स्ट्रिप चालू कर देना है, ऐसा NCERT समझाना चाह रहा है। सेवन डेज गैप का कंसेप्ट। ओके कमांडोज, एकदम क्लियर। ये तो था स्टेरॉइडल का। अब आते हैं एक्शन ऑफ स्टेरॉइडल पे, जो कि मैंने कहा no ovulation, inhibit implantation, alter cervical mucus, retard the entry of sperm. सहेली जो नॉन स्टेरॉइडल ओरल कंट्रासेप्टिव है और ये इंप्लांटेशन को रोकता है, ये इंप्लांटेशन को रोकता है। क्वेश्चन आ चुका है कि Saheli affects the contraceptive pill as, मतलब सहेली कॉन्ट्रासेप्शन कैसे काम करता है? आंसर होगा इट ब्लॉक्स इंप्लांटेशन। और इंप्लांटेशन को कैसे ब्लॉक करता है? ईस्ट्रोजन। कमांडोज गौर करना, ये जो एंडोमेट्रियम पर ईस्ट्रोजन के रिसेप्टर्स को जो है ब्लॉक कर देता है, जिससे ईस्ट्रोजन काम नहीं करता। अंडरस्टूड? अंडरस्टूड। ध्यान रखिएगा कमांडोज, सहेली non steroidal contraceptive pill centchroman उसके अंदर मौजूद है। वंस अ वीक ये पिल है, हाईली कॉन्ट्रासेप्टिव वैल्यू। क्लियर? इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है कि इसमें साइड इफेक्ट एकदम लीस्ट है क्योंकि नॉन स्टेरॉइडल है। That's the promising question. Okay commandos, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, इंजेक्शन एंड इंप्लांट्स, जिनका सबसे ये काम बिल्कुल पिल्स की तरह ही करते हैं। They also work like pills, बस एडमिनिस्ट्रेशन का तरीका लॉन्गर पीरियड, क्योंकि कुछ फीमेल्स ऐसे हो सकते हैं कि दे वांट टू अवॉइड कि कौन रोज एक गोली खाने का ध्यान रखेगा, है ना, गलती से छूट भी सकता है तो दूसरे दिन दो गोली खाना पड़ेगा, दो तीन दिन हो गए गलती से जो है पैकेट छूट गया। देयर आर मेनी कंसेप्ट्स भाई इस्तेमाल करने, यूजर पे भी तो डिपेंड करता है कि उससे क्या और क्या गलती हो गई। तो बेटर है कि परमानेंटली कुछ लॉन्गर पीरियड, ध्यान रखिएगा, फॉर लॉन्गर पीरियड्स जब उन्हीं कॉम्बिनेशन पिल क्या बोलते हैं नीडल लाइक लीड्स को जो है स्किन के नीचे इंप्लांट नॉरप्लांट के नाम से आता है, तीन चार साल तक लगातार वैसे ही काम करेगा जैसे कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, ओरल एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है। या फिर तीन तीन महीने, three three months, four four months, six six months के लिए इंजेक्शंस लगा लेते हैं और वो शरीर पे वैसा ही काम करते हैं, Depo Provera injectables. Clear? Okay, next administration of progesterone estrogen. Now comes the concept of emergency contraceptive. जब आईयूडीज और इन कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल अचानक एक सोशल एक सोशल कंडीशन के कारण इस्तेमाल करना पड़ जाता है कि किसी भी, किसी भी कपल से एक अनप्रोटेक्टेड, कैजुअल अनप्रोटेक्टेड सेक्स हो गया है, क्लियर, या कोई कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड उनका फेल हो गया है इस्तेमाल करने में, तब वो इमरजेंसी में इस तरह से इस्तेमाल करते हैं। This approach is called emergency contraception. और या फिर रेप केसेस, सेक्सुअल असॉल्ट और रेप केसेस होते हैं, ऐसे सोशल, ये क्या बोलते हैं, इवल्स को सामना करने के लिए इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल होता है। NCERT में इस तरह का लाइन लिखा है, ऐसे करके क्वेश्चन बन सकता है कि इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल करने का कारण होता है। आंसर होगा to avoid possible pregnancy, possible pregnancy, rape cases या unprotected casual intercourse. Clear commandos, ये ध्यान रखिएगा। Next, next surgical methods. Surgical methods पे आते हैं, स्टेरिलाइजेशन कहते हैं कमांडोज। क्लियर, टर्मिनल मेथड है, the only method which is called terminal, irreversible method, terminal method. Males के लिए वेसेक्टॉमी, फीमेल्स के लिए ट्यूबेक्टॉमी, जिसमें रिस्पेक्टिव उनके जो प्रोमिनेंट डक्ट्स है, मेल्स में vas deferens being cut and tied, और फीमेल्स में जो है फेलोपियन ट्यूब है ना, oviduct, fallopian tube being cut and tied, ठीक है, लाइगेटेड, जिससे block gamete transport, prevent conception, gamete transport को जो है ब्लॉक कर दिया जाता है। और ये एक इरिवर्सिबल मेथड है, टर्मिनल परमानेंट मेथड है, ये ध्यान रखने वाली बात है commandos. Now these are the diagrams, ध्यान दीजिए आप, रिस्पेक्टिवली डायग्राम में ये पॉइंट डिपिक्ट किया गया है। Finally the question is selection of suitable contraceptive method. कौन सा कपल किन कंडीशंस में डॉक्टरी सलाह लेते हुए, क्योंकि मेडिकल हिस्ट्री और क्लिनिकल चेकअप से ही तय होगा respective male female, specially females, क्योंकि ज्यादातर contraceptive methods females body oriented है, तो उनके मेडिकल हिस्ट्री और क्लिनिकल चेकअप बहुत मायने रखता है, जो एक अच्छे, अ, स्टैब्लिश्ड एक्सपीरियंस डॉक्टर की देखरेख में होना चाहिए। That's the correct statement and this approach is a rational approach. This approach is a rational approach, तर्क संगत अप्रोच है, जो एक पढ़े लिखे होने की पहचान है और रिप्रोडक्टिवली हेल्दी सोसाइटी की पहचान है, जो इस चैप्टर का मूल मंत्र है। ठीक है commandos. Contraceptives not regular requirements for maintenance. Yes, क्या हमेशा जिंदगी में इस्तेमाल करना चाहिए? नहीं, क्योंकि हम नेचर के अगेंस्ट इंटरवेंशन एक हर्डल पैदा करते हुए हमारे निजी पर्सनल उद्देश्य को पूरा करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि शरीर के लिए लंबे अरसे में हानिकारक हो सकता है। Better to go for thereafter, एक समय के बाद फैमिली प्लान हो जाए, दो बच्चे आपके जीवन में है रिस्पेक्टिव पांच साल के अंतर के साथ, पंद्रह साल तक रिप्रोडक्टिव लाइफ, मैरिज लाइफ के पंद्रह, पंद्रह साल जो रिप्रोडक्टिव लाइफ के उसमें इस्तेमाल करने के बाद या तो परमानेंट मेथड अपना लेना चाहिए या फिर कुछ ऐसे मेथड पे ऑप्ट कर लेना चाहिए जिससे कि शरीर पर इल इफेक्ट, हार्मफुल इफेक्ट्स आने के चांसेस निल हो जाए। ये भी एक जानकारी का हिस्सा है। ओके कमांडोज, तो possible ill effects are nausea, abdominal pain, breakthrough bleeding, irregular menstrual bleeding, breast cancer, ये भी चीजें हैं, बट these are nominal, है ना, बाय एंड लार्ज कहते हैं ना, मोटे तौर पे बात करेंगे तो रेयर ऑफ द रेयरेस्ट है, लेकिन ऐसा ना हो इसी का ही ध्यान रखा जाए। Okay commandos, this is the point of all understanding. मैं उम्मीद करता हूं चैप्टर के शुरू से अभी तक जो मैंने आपको बताया आप एक सीक्वेंस में समझ पाए कि किस चैप्टर के किस हिस्से से, किस पैराग्राफ, किस लाइन से, कैसे, किस फ्रंट पे क्वेश्चन डिजाइन हो सकता है, एनटीए जो है किस तरह से आपको जो है कहीं ना कहीं घुमा फिरा के बात पूछ सकता है, ये अभी तक आप समझ चुके होंगे। मैं आगे बढ़ना चाहूंगा कमांडोज। अगला टॉपिक है हमारा medical termination of pregnancy, MTP. Okay, MTP, गौर करिएगा commandos, MTP, medical termination of pregnancy. बात यह आती है कि ऐसा क्या कंडीशंस, ऐसे क्या मेडिकल सिचुएशंस या सामाजिक सोशल टर्म्स में पहले बात कर लें, आ जाता है कि एक ऐसे भी मेडिकल ग्राउंड्स पे हमें तकनीक, प्रोसीजर पर डिपेंड होना पड़ता है जिसका गलत इस्तेमाल भी हो सकता है, होता रहा है, लेकिन ऐसा ना हो या होने के बाद भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लीगलाइज किया। It's a legal, legal technique under medical grounds. Year 1971 में इसको लीगलाइज किया। That's the very first question. Induced intentional voluntary abortion, yes, intentional voluntary abortion to end pregnancy before full term, correct, बिल्कुल सही बात है कि अचानक ऐसा क्या है, है ना, क्योंकि रिस्पेक्टिव फीमेल ने जो है एज अ कपल या जो भी हुआ इस प्रेगनेंसी को तो कैरी किया, तो बर्थ कंट्रोल करना तो उद्देश्य रहा ही नहीं होगा, लेकिन ऐसा क्या हो गया जिसके वजह से उसे डिसकंटिन्यू करना पड़ा। So there should be some social strong medical grounds. Okay commandos, now this is one of the sign of reproductive health which is associated, जिसका सीधा सीधा संबंध एक फीमेल के साथ रिलेटेड है। ओके, तो मैं इस बात पर आपका जो है अटेंशन चाहूंगा। एमटीपी सिग्निफिकेंट रोल, हालांकि एमटीपी पूरी दुनिया भर में जो है एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर बन गया है इसके इस्तेमाल का, जो पॉपुलेशन को डिक्रीज करता है। और मैं आपको बता दूं, बर्थ कंट्रोल मेथड पॉपुलेशन को डिक्रीज करने के लिए नहीं होता है, but not a birth control method. NCERT में लिखा है, but it is not mention for this. MTP is not a birth control method, it is not mention for this. फिर क्यों? हालांकि उसके करने से इनडायरेक्टली वन फिफ्थ, हर साल वन फिफ्थ ऑफ दी पूरा वर्ल्ड पॉपुलेशन में जो है करीब 45 मिलियन बच्चे जो है बर्थ नहीं ले रहे हैं।
तो कहीं ना कहीं पॉपुलेशन साइज को डिक्रीज करने में ये मदद करता है, सिग्निफिकेंस है, इसका महत्व है। हाँ ये बात सही है, लेकिन, लेकिन बर्थ कंट्रोल, कॉन्ट्रासेप्शन, बर्थ क्या बोलते हैं, पॉपुलेशन साइज को डिक्रीज करने का उद्देश्य थोड़ी है। Check the population growth rate, कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा पॉपुलेशन साइज ना बढ़ जाए, इसलिए कॉन्ट्रासेप्शन को जो है आम लोगों में जागरूकता के साथ अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। Yes, this is the point of understanding. इसलिए ये बर्थ कंट्रोल मेथड नहीं है। इसको अगर किसी भी कंट्री के गवर्नमेंट ने, कॉन्स्टिट्यूशन ने लीगलाइज किया है with certain other factors. Why MTP? अगला क्वेश्चन कमांडोज, वाई एमटीपी? क्योंकि इंडिया ने तो 1971 में इसको लीगलाइज कर दिया। Why? Because this are the three reasons कि there are some medical grounds. Unwanted pregnancies, अब किसी फीमेल के साथ जो है again it's a sexual assault, gang rape cases, या फिर जो है अनप्रोटेक्टेड कॉइटस हो गया है, and they really want on certain medical grounds, doctor जानते हैं कि हाँ अब इन लोग कैरी नहीं कर सकते, तो अंडर मेडिकल सुपरविजन, विजिलेंस ही ये परफॉर्म होना चाहिए। पहला medical ground, social ground. Risk factor of pregnancy to mother and foetus, की प्रेगनेंसी की अपनी कॉम्प्लेक्सिटीज हैं, कुछ हुआ है जिससे मदर और बच्चे दोनों के जान पे खतरा आ सकता है। ओके कमांडोज, है ना, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि मदर में जो है रूमेटिक हार्ट डिजीज पाई गई है प्रेगनेंसी के तीसरे महीने में। ओके कमांडोज, है ना, तो वो बच्चा तो आगे चल के स्टिल बर्थ हो ही जाएगा, जाते जाते मदर को भी नुकसान पहुंचेगा और मदर तो खुद ही प्रॉब्लम में है। तो there are many complications, है ना। ये एक मैंने कंडीशन आपको समझाया अपनी बात को जस्टिफाई करने के लिए। तो risk factor of pregnancy to mother और फीटस। तीसरा, एनी अनअवॉइडेबल जेनेटिक डिसऑर्डर, ऐसा अनअवॉइडेबल जेनेटिक डिसऑर्डर डिटेक्ट हुआ है, ठीक है, होने वाले बच्चे में, जो कि आगे चल के उसके मृत्यु का कारण बनेगा ही, तो क्यों ना उससे समय रहते टर्मिनेट कर दिया जाए। That's the point. यही तीन वो मेडिकल ग्राउंड्स है जिस पर एमटीपी परफॉर्म होता है। MTP safe under up to 12 weeks of pregnancy, ये ध्यान रखिएगा। फर्स्ट ट्राइमेस्टर आप कह सकते हैं कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर 12 मंथ्स जो में जो है, ए, हम इसे ढंग से परफॉर्म कर सकते हैं without risk, least risk factor जो है। Clear? So this point is very very important. चलिए कमांडोज, अगला टॉपिक आप सबके सामने, sexually transmitted infection, STIs, STDs. Now society में कुछ प्रॉब्लम्स हिडन है ना, इसे आइसबर्ग Theory कहते हैं। ऐसी भी बहुत सी बीमारियां हैं जो समाज में व्याप्त है, सोसाइटी में परसिस्ट करता है, but still people are having a mental hitch, मानसिक रूप से वो बाधित हैं, जिसको वो चर्चा का विषय नहीं बनाना चाहते, क्योंकि उनके स्प्रेड होने से जुड़ा हुआ मिथ, मिसकंसेप्शन या लोगों में जिस प्रकार से जाना गया है कि वो बीमारी क्यों और कैसे फैलती है, ये एक matter of shame and shy ना बन जाए।
इस बात को ध्यान में रखते हुए ये बीमारियाँ धीरे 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 नोइंगली अननोइंगली लोगों के बीच पनपता है, जो कि एक अच्छा साइन सोसाइटी के टर्म्स में नहीं है। और इसके बारे में बात करते हुए, इस सही समय रहते हुए इससे निजात पाना प्रोफाइलेक्टिक मेजर ही सबसे बेस्ट है। Prevention is better than cure. उस कैटेगरी की बीमारी, और आप जैसे कि बीमारी के नाम हेडिंग में ही देख सकते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस, यानी एक ऐसा प्राइवेट बिहेवियर जो कि बीमारी फैलने का कारण बन सकता है due to unhygienic conditions and other mal behaviour regarding sexual practice. Okay commandos, तो गौर करिएगा। Yes, mode of transmission, mode of transmission intercourse with infected person. हालाँकि मोस्टली ये बीमारी समाज में इसी कारण से फैलता है, हालाँकि इसके अलावा भी दूसरे और तरीके हैं बीमारियों के, इस, इन, इस कैटेगरी के बीमारी का फैलने का। और वो है, सबसे पहले तो आप देख सकते हैं sharing non sterile needles, non sterile needles, surgical items. Now this is a sign of poor monitoring, this is a sign of poor monitoring. ठीक है, इग्नोरेंस कह सकते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को ढंग से ना निभाना। स्पेशली हम, मैं बात कर रहा हूँ मेडिकल फ्रेटर्निटी का, पैरामेडिकल स्टाफ है जिनको इन बातों का ध्यान रखना है, खुद की पर्सनल हाइजीन और वो जिस माहौल में काम कर रहे हैं, क्योंकि उन पर रिलाय, भरोसा करके पेशेंट आता है, तो इनकी जिम्मेदारी है कि वो प्रॉपरली उसे एग्जीक्यूट करे। क्लियर? हाँ, transfusion of blood, transfusion of blood definitely ध्यान नहीं दिया और ऐसा ब्लड, इन्फेक्टेड ब्लड जो है ट्रांसफ्यूज हो गया। और इन्फेक्टेड मदर से फीटस, वर्टिकल, इसको कहते हैं वर्टिकल ट्रांसमिशन कहते हैं। यस कमांडोस, एक, अ, मदर जो खुद अपनी प्रेगनेंसी से पहले, प्रेगनेंसी के दौरान इन्फेक्टेड हुए और फिर वो बच्चे में भी ट्रांसमिट होने की प्रोबेबिलिटी, संभावनाएँ अच्छी खासी परसेंटेज से बढ़ जाता है। ठीक है, ओके। तो एक्सेप्ट हेपेटाइटिस, तो ऐसी बहुत सी बीमारियाँ हैं, लेकिन देखा गया है except hepatitis B, HIV and genital herpes, इन तीनों एसटीडी डिजीजेस के अलावा all STDs are curable, all STDs are curable provided, बशर्ते, बशर्ते सही समय पे प्राइमरी स्टेज में ही वो आइडेंटिफाई हो जाए। एंड हुएवर दी सफरर, ध्यान रखें पीड़ित व्यक्ति खुद संभल हो, उस बात को स्वीकारे और समय रहते हुए बात को लेकर जो है एक नोन, अ, फिजिशियन के पास पहुँचे, डॉक्टरी देखरेख में पहुँचे, सही सलाह लें और आगे ट्रीटमेंट प्रोक्योर करें, तो डेफिनेटली समय रहते हुए किसी बड़े एनामोली तकलीफ से वो बच सकते हैं। इस तरह से बातें NCERT में लिखा है। So this is the question making point commandos, गौर करने वाली बात कि कौन से ऐसे सेट ऑफ थ्री डिजीजेस हैं जो इनक्यूरेबल है। अगर वो एक बार हो गया सो No medical fraternity can ever treat it to health. दोबारा हेल्थ आ नहीं सकता क्योंकि वो ऑनगोइंग प्रोसेस है, धीरे धीरे शरीर डिटोरिएट होता है और फिलहाल उसका कोई ट्रीटमेंट इफेक्टिवली अवेलेबल नहीं है। Clear? That is HIV, genital herpes, HIV and hepatitis B. Early symptoms in general, common symptoms किसी भी जो है इसे वेनरल डिजीजेस ध्यान रखिएगा कमांडोस, आरटीआई रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट क्योंकि नॉर्मली उसी से फैलता है इसलिए ऐसा भी कहा गया है। यस कमांडोस, वेरी करेक्ट। तो अर्ली सिम्टम्स क्या हैं? Itching, fluid discharge, slight pain, swellings in genital region. Okay commandos, yes बिल्कुल सही बात है। Clear, clear. These are the early common symptoms, itching, fluid discharge. हालांकि अलग-अलग एसटीडीज में और रिलेटेड सेकेंडरी सिम्टम्स और लॉन्ग टर्म सिम्टम्स भी होते हैं, लेकिन इन जनरल जो है, अ, स्किन रिलेटेड ये प्रॉब्लम्स और सिम्टोमेटिक प्राइमरी सिम्टम्स आते हैं। Now this is also a question commando, याद रखिएगा, राइट। नाउ एसटीडीज कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं? समय रहते हुए अगर पहचान करके इलाज नहीं कराया और कहीं ना कहीं शर्मा के छुपा के चलते रहे चलते रहे और धीरे धीरे वो बीमारी अंदर खोखला करते जाए शरीर को, तो लेटर ऑन मैरिजेबल लाइफ, क्योंकि ऐसी बीमारियां होने का सबसे वनरेबल एज ग्रुप किस उम्र में है? जब अपने सेक्सुअल बिहेवियर पर प्रॉपर कंट्रोल ना होना और, अ, एक्सट्रीम होना, जिसके वजह से अननोइंगली ऐसे बीमारियों के शिकार होकर लेटर लाइफ, मैरिज लाइफ में उसके इल इफेक्ट सामने आ सकते हैं, जो कि marriage life reproducible age group में, क्योंकि ये तो, अ, एडोलेसेंस एज ग्रुप है, प्री मैरिजेबल एज ग्रुप था, लेकिन उस समय की गई गलतियां, एडिक्शन, जो कि शरीर में एक धीरे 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 बीमारी और डिसऑर्डर का कारण बना, जिसका असर, बुरा असर, mal effect, ill effect, pelvic inflammatory disorder, जिससे कि प्रेगनेंसी कैरी करने में दिक्कत आती है, एबॉर्शंस हो सकते हैं, still birth, ectopic pregnancies, infertility, even cancer तक भी आ सकता है। Okay commandos, now this is very important. Human papilloma virus, genital wart responsible for, yes commandos, cancer के लिए भी वो जिम्मेदार होता है। तो इस तरह से आपको ये चीजें याद रखनी है, इस तरह से क्वेश्चंस आएंगे। एंड एट लास्ट, जैसा कि कहा गया है, prevention is better than cure, तो ध्यान रखिए commandos, prophylactic measures are, these are the 3 points, answer होगा ऑल the above, जिसमें ये तीनों का इंपॉर्टेंस उतना ही इक्वल है, कोई किसी से कम नहीं है। और डायग्नोस इसके बाद भी अगर फर्स्ट टू चीजों को फॉलो करने में कहीं ना कहीं मिसहैपनिंग हो जाए तो थर्ड, थर्ड फैक्टर तो बहुत ज्यादा जरूरी है, because नहीं तो life will become really vulnerable. Clear, clear commandos? तो ये था एसटीडी। अब हम बात करने वाले हैं टॉपिक, यस, इनफर्टिलिटी। नेक्स्ट और last topic question oriented of the chapter, that is infertility. Okay commandos, ओके कमांडोज, तो अगला टॉपिक जो है इनफर्टिलिटी पर जो मैं बात करने जा रहा हूं। अब ये चैप्टर का आखिरी टॉपिक है, लेकिन बहुत ही, अ, प्रिसिशन, बारीकी के साथ जो है सेंटेंस को इधर-उधर करके क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक क्वेश्चन अगर इस हिस्से से बनता है तो वो क्या हो सकता है, इस पर आज मैं अब बात करने जा रहा हूं। सब लोग जरा ध्यान से इसको देखिए। फर्स्ट, सबसे पहले तो इनफर्टिलिटी की डेफिनेशन, कमांडो सब लोग गौर करिएगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात गौर करने की है कि उसकी जो डेफिनेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि 2 year fail to conceive, fail to conceive यानी प्रेगनेंसी अचीव। एक कपल, शादीशुदा नव दंपति अपने शादी के पश्चात 2 साल से ऊपर, दो साल, दो साल से ऊपर करीब हो चुका है और अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल कोहैबिटेशन में रहने के बाद भी अगर, अगर उन कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, they can't plan their issue, then this is a sign of infertility. Now the question is, इसके कारण क्या है? What are the reasons? Physical, congenital बीमारियां, ड्रग्स के side effects, immunological, even psychological, मानसिक रूप से भी जो है निसंतानता आ सकता है, इनफर्टिलिटी का कारण बन सकता है। अब साइकोलॉजिकल जो भी एस्पेक्ट्स है, मैं सभी का एक एक उदाहरण देना चाहूंगा। फिजिकल में सबसे इंपॉर्टेंट है इरेक्टाइल डिसफंक्शन, इंपोटेंसी कहते हैं, जो है रिस्पेक्टिव मेल जो है इरेक्शन अचीव ना कर पाना, ये एक फिजिकल कारण हुआ। ऐसी कॉन्जिनेंटल में क्रिप्टो ऑर्किडिज्म एक कारण हो सकता है। डिजीजेस, अलग-अलग बीमारियों के साइड इफेक्ट्स में और सिम्टोमेटिकली जो है रिप्रोडक्टिव, अ, या फर्टिलिटी पर असर पड़ता है। Even malnutrition, vitamin E की कमी से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की प्रॉपर फंक्शनिंग ना होना भी एक इनफर्टिलिटी का कारण है। कुछ ड्रग्स के साइड इफेक्ट्स में इनफर्टिलिटी इंड्यूस हो जाता है, यस it's correct. तो इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। ओके कमांडोज, और इम्यूनोलॉजिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्लड टेस्टिस बैरियर, जो सर्टोली सेल्स होते हैं वो ब्लड टेस्टिस बैरियर भी बनाते हैं, और अगर वो खराब हो जाए तो उसके वजह से खुद मेल बॉडी अपने ही बने हुए स्पर्म्स को नॉन सेल्फ की तरह ट्रीट करते हुए एंटीबॉडीज बना देगा, जिससे कि स्पर्म काउंट कम होते हुए जो है ओलिगोस्पर्मिया इंड्यूस हो सकता है। ये भी एक इम्यूनोलॉजिकल कारण है। तो ये मैंने सिर्फ जस्टिफाई किया है, क्वेश्चन बनने का एक पैटर्न NCERT बेस्ड, ये रीजंस लिखे हुए हैं, मैंने सबके एक एक कारण आपके सामने रख दिया है। ये क्वेश्चन का फॉर्मेट बन सकता है। क्लियर कमांडोस? चलिए आगे बढ़ते हैं कि मेडिकल, अब मेडिकल हेल्थ सेक्टर, ऐसे दाम्पत्य जीवन, ऐसे कपल्स जो बायोलॉजिकल हैप्पीनेस अपने खुद के बायोलॉजिकल इश्यू के साथ चाहते हैं, तो क्या ऐसे सामाजिक, मतलब without talking about infertility reproductive health achieve करना और बात करना is incomplete. ऐसे करके NCERT शुरू करता है अपनी बात। यस कमांडोज, तो मैं कहना यह चाह रहा हूं, now such couple will look front to, है ना, वो किसकी ओर देखे, एक मदद की हाथ, एक मदद के रूप में जो है मेडिकल असिस्टेंस के फॉर्म में मेडिकल हेल्थ सेक्टर कहते हैं ऐसे दंपतियों को तथास्तु। तथास्तु कहने का मतलब है yes please go on, be happy, we are here to assist you, to give assistance, medical support by different modern techniques to procure, ठीक है, a biological child of own. Yes, अपने जीवन में उस दाम्पत्य सुख को एक बच्चे के रूप में हासिल करने में मेडिकल साइंस वाकई में ही मदद कर सकता है। और ऐसे मेडिकल फैसिलिटी को कहा गया है yes commandos, assisted reproductive technology, ART। ध्यान देने वाली बात commandos, every one of you please गौर करिएगा। मैं आगे बढ़ता हूं। सबसे पहले इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसमें फर्टिलाइजेशन शरीर से बाहर करते हुए स्टिमुलेटेड कंडीशन सिमिलर जो है एम्ब्रियो को एक स्टेज तक अचीव करके फिर ट्रांसफर करना। तो इसके चलते हुए जो सबसे पहले प्रोग्राम किया गया था उसको it has been misnomerly named as test tube baby program, क्योंकि ओवा, ओवा फ्रॉम वाइफ या donor female and sperms from husband या donor male, under different conditions ये डॉक्टर तय करेंगे कि एक अननोन डोनर का स्पर्म या अननोन फीमेल से जो है ओवम लिया जाए, because respective male female ज्यादा उम्र के हैं, उनके ओवम काउंट और स्पर्म काउंट या रिलेटेड कुछ डिफॉर्मिटीज है जिससे कि जो है बच्चे को जन्म देने में कुछ दिक्कतें आ सकती है। There are many reasons, whatever, so respective जो है लेबोरेटरी कंडीशंस इन विट्रो है, लेबोरेटरी कंडीशंस में सिमिलर कंडीशंस जनरेट करके ओवम स्पर्म को अचीव करके रिस्पेक्टिवली उनको फ्यूज कराना जिससे कि वो जाइगोट बनाए, and thereafter, yes commandos, thereafter test tube baby program is being conducted by two methodologies. बस अंतर क्या है, यही डेफिनेशन क्वेश्चन बनेगा। As the full form suggest, zygote intrafallopian transfer, fallopian tube में ट्रांसफर होगा जाइगोट या फिर अर्ली एम्ब्रियो। अर्ली एम्ब्रियो मतलब अप टू 8 ब्लास्टोमियर, ये ध्यान देने वाली बात है, विद इन 8 ब्लास्टोमियर स्टेज, क्लियर, तब हम उसको जिफ्ट कहते हैं। ZIFT is an IVF, in vitro fertilization, correct.
ZIFT is an IVF, in vitro fertilization, correct. Transferred into fallopian tube, fallopian tube के भी डिस्टल एंड, ध्यान दीजिएगा कमांडोज, शब्द पे जाइए, मैं क्या लिख रहा हूं, डिस्टल एंड। ये डायग्राम में मैं आपको और क्लियर कर दूंगा। यस कमांडोज, डिस्टल एंड कह रहा हूं। और आईयूटी, इंट्रा यूट्रन ट्रांसफर, आईयूटी इंट्रा, वही वही पर्टिकुलर जाइगोट, लेकिन अब की बार वो किस स्टेज में होगा, more than, more than eight, yes, more than eight blastomere, eight blastomere से भी ज्यादा के स्टेज में यूट्रस में अगर ट्रांसफर करें तो उसे हम आईयूटी कहते हैं। जिफ्ट, ZIFT, IUT में अंतर क्या है ये पता होना चाहिए। Up to eight ZIFT, more than eight IUT. Okay, clear. दोनों ही टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम है, दोनों ही in vitro fertilization with a difference. Clear. चलिए आगे बढ़ते हैं। In vivo fertilization, fusion of gametes within the female. Female body के अंदर ही फ्यूजन होगा। फिर बोले फिर वो नेचुरल से अलग कैसे हुआ अगर फीमेल इन वीवो मतलब लाइव कंडीशन फीमेल बॉडी के अंदर। Now point to be noted, तरीका देखिए commandos, gamete intra fallopian tube transfer, intra fallopian tube transfer, intra gamete intra transfer of ovum, ध्यान दीजिए, from donor to fallopian tube of another female, यानी ओवम किसी डोनर फीमेल से ले आता है, क्योंकि जो टारगेटेड फीमेल जिसके फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर होंगे उनके ओवरी को छोड़कर, ओवरी में कुछ एट्रोफी है, कुछ कमी है जिससे वो ओवुलेट नहीं कर पा रहा, not able to produce ovum, ऐसी फीमेल जिसमें ओवम यानी ओवुलेशन ही नहीं हो रहा, रेस्ट पूरे फेलोपियन ट्यूब से लेके यूट्रस और बाकी बॉडी के सारे physiological, hormonal and conditions of pregnancy को कैरी करने के सभी parameters well to do perfect है to carry and procure pregnancy. आई बात समझ में कमांडोज? यही तो who can produce, who can not, who can not. बाकी provide suitable environment for fertilization से लेकर पूरे इंप्लांटेशन और जेस्टेशन को कैरी करने का जो भी सूटेबल फैक्टर है वो अवेलेबल करने, ऐसे फीमेल बस ओवम नहीं बना सकते, ऐसे फीमेल के लिए क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाएगा, GIFT is preferably prescribed to, GIFT जैसा एआरटी, अंडरस्टूड कमांडोज, गिफ्ट जैसा असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी जो है, गौर करिएगा मैं क्या कह रहा हूं, किस फीमेल के लिए, किस कपल के लिए एडवाइसेबल है, दैट्स द क्वेश्चन. परामर्श दिया जाता है जहां फीमेल में इनफर्टिलिटी की कंडीशन है due to Yes commandos, due to what कि वो फीमेल ओवम अवेलेबल नहीं कर सकते। आई बात समझ में? This is the very important. और फिर यहां पर भी फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर होगा, फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर होगा, लेकिन गौर करने वाली बात क्या है कि this time the transfer fallopian tube में कहां? Proximal end. Yes commandos, proximal end पे, प्रॉक्सिमल एंड। इससे पहले जिफ्ट में क्या था? Distal end. गौर करिएगा मैंने क्या कहा। इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, ये तो वो तरीका है जिसमें एक सिंगल स्पर्म लेबोरेटरी कंडीशन में being inserted inside the ovum, right? Sperm is directly injected into the ovum. The reason is कि उनकी मोटिलिटी, उनका कैपेसिटेशन कैपेसिटी इतना कम है, एक तो कम अमाउंट में है, जितने भी स्पर्म्स है वो मोटाइल नहीं है, राइट? शेप एंड साइज उनका प्रॉपरली मोटाइल नहीं है। These are the reasons. उसके लिए ये प्रेफरेबल है ऐसे कपल्स जहां male is exhibiting a condition of what? Absence of motility of the sperm. तो एक सिंगल सेलेक्टेड स्पर्म को जो है पूरी तरह से ओवम में इंजेक्ट कर दिया जाता है, रेस्ट जाइगोट बनाकर फिर उसको किस स्टेज पर इंसर्ट करना है वो आगे की बात है। But ICSI, intracytoplasmic sperm injection, ठीक है कमांडोज, ये गौर करिएगा, सीमेन इंजेक्शन लिखा होगा गलत, ऐसा कुछ होता ही नहीं है। छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है, फुल फॉर्म सबका ध्यान रखना है, और फुल फॉर्म जो भी उसका पूरा नाम है उसी में ही उस टेक्निक का राज छुपा हुआ है, ये ध्यान देने वाली बात है। चलिए कमांडोज, अगला इस डायग्राम के थ्रू, यस कमांडोज, इस डायग्राम के थ्रू आप बस अंतर समझिए गिफ्ट, जिफ्ट और आईयूटी में। गिफ्ट जो है ये कहां पर है? This is what end, this is what end, this is the proximal, proximal. यहां गैमेट, ओवम और स्पर्म दोनों को यहां पहुंचा जाता है, यहां फर्टिलाइजेशन होता है। यस कमांडोज, तो what is GIFT? It is IVF. और जिफ्ट में क्या हो रहा है कमांडोज? जिफ्ट में क्या हो रहा है? यहां पर जो है, yes, this is the distal end of fallopian tube, दोनों ही फेलोपियन ट्यूब में, लेकिन एक यहां पर एक यहां पर। तो गिफ्ट के लिए क्या होता है? ओवुलेशन नहीं हो रहा, ovulation, ovary, ovary is atrophied, ovary, ovary में दिक्कत है, ओवरी ओवुलेशन नहीं कर रहा, बाकी पूरा reproductive system well to do suitable environment to to procure and carry pregnancy. अभी अभी मैंने यही कहा था कमांडोज, यस, याद कर लीजिए इसको पूरा अच्छे से। तो फिलहाल मैं ये कहना चाह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जिफ्ट और गिफ्ट में क्या डिफरेंस है। एक तो यह अंतर है कि दोनों ही इंट्रा फेलोपियन ट्यूब ट्रांसफर है, लेकिन एक प्रॉक्सिमल दूसरा डिस्टल, क्लियर। दूसरा अंतर यह है, एक को मैं आईवीएफ कह रहा हूं, यस कमांडोज, और दूसरे को मैं आईवीएफ कह रहा हूं। यह क्या मतलब हुआ?
GIFT is an IVF but not an IVF. What do you mean by that? And ZIFT is an IVF. IVF यहां मतलब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन और यहां मतलब in vivo, in vivo fertilization. इसलिए मैंने ऐसा कहा कि GIFT is an IVF but not an IVF. In vivo fertilization है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन नहीं है, जबकि ZIFT is in vitro fertilization. Understood commandos? Artificial insemination, अगला point. Yes commandos, infertility cases could be also be treated, corrected by this technique where the sperm count, oligospermia या मेल जो है फिजिकली इंसेमिनेट है ना, इंटरकोर्स करके इंसेमिनेट करने में नाकाम है। Again couple where the male is unable to inseminate और ओलिगोस्पर्मिया, इस केस में एआई अपनाया जाता है। Artificial insemination is a recommended है ना, एडवाइजेबल टेक्निक। और, और या तो वेजाइना सर्विकल एरिया में या यूट्रस, और जब यूट्रस में होता है तभी उसको आईयूआई कहते हैं। ध्यान रखिएगा commandos, IUICSC versus IUI versus IUI, दोनों में अंतर क्या है? आईसीएससी इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, एक सिंगल स्पर्म को ओवम में शरीर से बाहर, और यहां पर क्या हो रहा है, पूरा का पूरा सेमेन जो है यूट्रस में, इंट्रायूट्रिन इंसेमिनेशन। क्लियर? दो तरीके से, एक artificial insemination vagina upper cervix area तक और एक पूरा यूट्रस तक, उसको हम आईयूआई कहते हैं। क्लियर? क्लियर? यही इस डेफिनेशन में ध्यान रखने वाली बात है। Now all these techniques, highly precision, बिल्कुल बारीकी से, well to do trained hands, skilled hands होने चाहिए, by specialized professionals and expensive instrumentation, इस्तेमाल करने वाले इंस्ट्रूमेंट्स कोई मामूली इंस्ट्रूमेंट्स नहीं, करोड़ों अरबों रुपए के इंस्ट्रूमेंट्स में और प्रिसाइज्ड हैंड्स की देख रेख में ये पूरे होने वाले टेक्निक है, है ना। फिर एक तो ये बात है, दूसरा इन सारे टेक्निक से इस तरह से बच्चे को जन्म देके अपनाना समाज के लिए एक डेटरेंट, बाधा है ना, कहीं ना कहीं मानसिक बाधा उत्पन्न करना सोशल टैबू फैक्टर है, emotional, religious and social, correct? यही तो वो सोशल एस्पेक्ट से। तो डे वन से आपने गौर किया कि जैसी reproductivehealth की बात आती है, ये एक इंडिविजुअल नहीं है, उससे जुड़ा हुआ हर पहलू समाज के किसी ना किसी घटना और सोच विचार से जुड़ा हुआ है। That's the point commandos, मेरी बात आई सबको समझ में? तो कहना ये चाहते हैं कि इन तरीकों को अपनाने के लिए सामाजिक रूप से काफी दृढ़ता चाहिए, चाहे वो क्या, क्या बोलते हैं सोशल फैक्टर्स हो, रिलीजियस हो या इवन एथिकल इमोशनल फैक्टर हो, हर तरह से स्ट्रांग होके ही इन तकनीकों को अपनाया जा सकता है। और हालांकि ये सब किस लिए? To have a children.
किसी भी दंपति द्वारा अपने जीवन में एक biological happiness in form of commandos, मैं कहना क्या चाहता हूं, जब आप ध्यान दीजिए, आज मैं एक स्टेटमेंट देने जा रहा हूं, जब आप, यस, जब एक पिता, एक माता पिता अपने बच्चे को प्यार करते हैं, when a mother and father as a couple love their children, they actually love their genes. वो आपस में ही भले कितने लड़ लें, माता पिता आपस में लड़ के अलग हो जाएं, ठीक है, उनमें डिवोर्स हो जाए, लेकिन जब बच्चे की बात आती है तो it is well said, yes commandos, कि बच्चे को जब एक माता पिता प्यार करते हैं तो मूल रूप से वो अपने ही जीन्स को प्यार कर रहे होते हैं, जिससे वो अभिन्न नहीं हो सकते। It is indispensable. Understood commandos? तो मैं कहना यह चाहता हूं कि इतना कुछ इसलिए कि स्वयं का एक बच्चा हो, तो कहने का मतलब है the aim of all these procedures to have a children. तो इंडिया लाइक कंट्री जहां इतने ऑर्फनेजेस हैं और वहां के लॉ परमिट करता है लीगल एडॉप्शन को, one of the best method कि इससे एक बच्चे को भरा पूरा परिवार का सुख और माता-पिता का भी सुख मिल सकता है। तो ऐसा लिया गया, एक ऐसा लिया गया कदम, एक मातृत्व और पितृत्व यानी पेरेंटहुड, माता-पिता का जो सुख भोगने के लिए लिया गया एक अच्छा मेथड है। इससे एक ऐसे ऑर्फन अनाथ बच्चे को भी एक अच्छे परिवार और माता-पिता का सुख मिल सकता है। तो उम्मीद करता हूं कमांडोज कि आपको इस चैप्टर के सारे aspects, all over the aspects of the chapter regarding the reproductive health is very clear to all of you. इस उम्मीद के साथ मैं आज कहना चाहता हूं कि these are the question patterns, इस पे आपको ध्यान रखना है। एंड इस इंटरेक्टिव पेज के थ्रू आपको एक इंटरेक्टिव पेज कमांडोज ध्यान से देखिए मिला है, उसमें गिव वन वर्ड पैटर्न से आपको समझ में आएगा कि चैप्टर के अलग अलग पहलुओं से बने हुए क्वेश्चंस आप इससे सॉल्व कर सकते हैं। Suppose withdrawal of penis the avoid insemination, yes coitus interruptus की बात हो रही है, एक शब्द में आपको उत्तर देना है। A foam suppository acting as a spermicide, today sponge, yes today, today के नाम से आता है, यस, इस तरह से इनको आपको सॉल्व करना है। फिर आप देख सकते हैं डबलिंग टाइम कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, कमांडो सबको याद आना चाहिए, मैंने आपको फॉर्मूला बताया 70 by x, x is the growth rate, उसको पुटअप करेंगे तो डबलिंग टाइम इन ईयर्स आएगा। जितना डबलिंग टाइम कम, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का सामना जल्दी करना पड़ेगा, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। It's not a good indication of a country, ठीक है। Okay, placing an IUD can lead to phagocytosis. हाँ, नॉन मेडिकेटेड लिप लूप्स का इस्तेमाल करके यह संभव है। इस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। डू you know के कुछ क्वेश्चंस आप देख सकते हैं। फिर जिफ्ट और गिफ्ट में अभी अभी आप सभी ने डिफरेंस देखा कि जिफ्ट क्या है? जिफ्ट में क्या होता है? Distal end of fallopian tube, और गिफ्ट में प्रॉक्सिमल, थोड़ा सामने की तरफ। और एक इन वीवो है, दूसरा इन विट्रो है। ZIFT is in vitro, GIFT is in vivo, है ना। इसी तरह से कॉन्डम्स और डायफ्राम्स में अंतर है, एक डिस्पोजेबल है, एक रीयूजेबल है। एक एसटीडी डिजीज से बचाता है, दूसरा ऐसा कोई जो है आ, कह सकते हैं इस तरह का श्योरिटी नहीं देता है। Clear? Okay, castration and sterilization. Castration जो है एनिमल ब्रीडिंग्स में किया जाता है to just make the docile, docile यानी बुल को ऑक्स बनाने के लिए, ठीक है। It is not a birth control method, उसका इस्तेमाल बर्थ कंट्रोल के लिए नहीं किया जाता। उसमें टेस्टिस को जो है डैमेज कर दिया जाता है टेंडर एज ऑफ प्यूबर्टी से पहले ही। क्लियर? कैस्ट्रेशन। तो इस तरह से ये एग्जांपल्स डू यू कंपेयर में आपको होना चाहिए। ट्राई योरसेल्फ के ये सारे क्वेश्चंस आप जैसे ही आंसर करेंगे, I promise you, I just challenge you, yes commandos, this is a challenging practice paper जिससे आपको खुद एहसास हो जाएगा। NCERT लाइनर ये क्वेश्चंस है जिनको आंसर देते से आपको पूरा ये चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। तो गौर से इनको प्रैक्टिस करिए। यस कमांडोज, और इसी के साथ, इसी के साथ मैं आप सबको जो है ऑल द बेस्ट कहना चाहता हूं। डू वेल, अच्छा प्रिपेयर करते जाइए, फोकस रहिए। All the best, thank you.